कि या चुक्ता है कि इस लोग इटूप कोई टेबल नहीं यहां पे है कि उसे रखने के लिए यहां नहीं कि मैंसे इस रख लूँ अब बार बहुत तो जाएगा का रख को अनुट सब्सक्राइबर यहां एक गाले अनुट इस नहीं है ज्यां पर अधार अनुट रहे हैं जो इस पालक का है वह क्या पुछ रहे हैं अब से इस पाथ बिद्यंतर है कि ए तुआा गोआ रुवाल पार्ण मार्णोड सिर läuft मुझे अगर अरा भी मुझे मिने ऑगर लेख के लिकी यहां आजाए आख वहा रहे तुछ सर्फियं गॉट कर दो जया है जी मुहतरा मदाव तक्का साथ मैं आपका बहुत शक्र गुजार हूँ या उपके पश्रीफ लाए या आपकी इजाजादा को मैं कुछ प्रोग्राम अपना सुरू करो लोग आते जाएंगे जोते जाएंगे इंशाला उनके आशिर्वास से बिलकुल प्रोग्राम शुल करिए लोग साथ आते गए और कारों बनता गया क्या बार? नाजरी नादाब प्यादब शाला अन्मर जलाल पूरी ये क्यों आमल में आई अन्वर परमुश्री अन्वर जलालपूरी साहब उस शक्तियत का नाम है जो कि मुटाजे तारूफ नहीं अन्वर जलालपूरी की शान भगाने से ना उनकी शान बढ़ेगी ना घटाने से घटेगी वो एक आफ़ताब है जो अग्रिस्तान में हमेशा उसी आफ़ताब के साथ रोशन रहेंगे अदब शाला है क्या उर्दो हिंडी दो सगी बहनों का गहवारा शेरो शारी का मगशाला गंगा जमी तहजीब का रखवाला तहजीब की गंगा अदब की जमना का संगम कव्मी यग जहती का परियाग प्रेम की संत रंगी इंद्र धनुष श्री कृष्न की महबत की मथुरा भगवान राम की किरपा वो तफस्या की आयोध्या गजलों और कविता का ताज महल गंगा जमनी तहजीब का मुहाफिज इंसानिया का अलंबरदार शहिन शाह निजामत पद मुश्री अनमर जलाल पूरी की याद में अरुदू औ हिंदी अदब के रोशन मुस्तग्बिर के लिए मनजर आम पर आया अदब शाला नूरी साब अदब अदब शाला के इस तहजीबी शफाफ आइने में अक्स चाहे जितने हों उनमें जो एकलावता मुनवर शहरा नजर आता है उसको मिट्टी की दबीस चादर भी डूपोश नहीं कर सकती वो शहरा कल्ब की धरकनों और यादों के तखत ताउस पर अपनी अजमतों के साथ मसनद नशी है अगर ऐसा ना होता तो हिंदुस्तान और बेरून मुल्क के अजिमल मरतबत और शोरत याफता लोग उसके शीश महिल में क्यूं आते है इस शीश महिल के तखत ताउस पर जलबा अफरोज अदब का शहजादा ओदबा शोरा वकवियों का राजदुलारा और सभी की आँखों का तारा अदब शाला की रूह पद मुश्री मुद्रम अन्वर जराल पूरी है आज बतारीख 6 जुलाई को अदब शाला ने उनकी यूम विलादत के 73 सालगेरा पर एक अधिम शान आलमी मुशारे का विसमेलन वा वेबिनार का इनिकाद किया है इस आलिशान वो आलमी प्रोग्राम को मुनकित करना ना मुम्किन था अगर मेरे पास दो शक्षियतें ना होती पहली शक्षियत मुतरमूल मुकाम आली जनाब संतोस कुमार सिंग साहब पी सी एस एडियम एर्मिनिस्टरेसन अयोध्या उनकी खूबियों को बयान करना गोय सूरश को चिराग दिखाने के मतरादिफ है मेरे पास अल्फाथ नहीं मुतरम से मिरी मुलाकाथ अनवर साहब के इस दारفानी से कूछ कर जाने के बाद हुई और इनसे मिलकर अनवर सहाब की रहलत का जो सदमा और असर था मुटरम की शख्सियत ने उसमें बहुत कुछ कमी कर दी मैं अपने एक शेर से उस काइफियत को बयान करता हूँ जो हकीकत की अकास है खुलूस औ प्यार जो मुझको मिला था अनवर से खुदाने वैसा ही फिर मुझको दे दिया संतोष खुदाने वैसा ही फिर मुझको दे दिया संतोष मुहतरम तमाम तर मसरुफियात के बावजूद अदब वो तहजीब और इनसानियत की खिदमत का जो जजबा रखते हैं वो अदब की इस दोर की तारीकी में मशाल लेकर ढूरने से दूर दूर तक नज़र नहीं आती इनकी मुहबतों और शफकतों ने मुझे एक परिवार जैसा प्यार दिया और अदब शाला के को जो सहरा दिया कि उसे परवास करने का हुनर आ गया हमारी हमारी मुस्तक्बिल में इनसे बहुत सी उमीदें वाबस्ता है अदब सर्वेश जी हम सब और अदब शाला पर यूही काईम और दाएम रखे तुम्हारा अजम सलामत तुम्हारी अम्र दराज तुम्हारा अजम सलामत तुम्हारी अम्र दराज जमाना तुम से बड़ा काम लेने वाला है दूसरी एहम शक्सियत उस शक्स की है जो एक रूहानी सर्जमीन से है और खुछ स्यादा भी है तबीयत में बेपना इनकिसारी गरीबों वा मसदूरों का हमदर्द सखावत का दर्या हक के लिए अपनी जान की बाजी लगा देने वाला गंगा जमनी तहजीब का महाफिज पैजान अश्रफ चांज साहब जिनकी हमत अफजाई और पजीराई ने इस खुबसूरत प्रोग्राम को मुनकित कराने में बहुत ही नर्म दिली वो दर्या दिली से अदब शाला का साथ दिया हम उनके भी इहसान मंद और शुक्र गुजार हैं अदब शाला के प्रोग्रा काम किया है वो शक्सियत है बरादरम अजीज अबन अबास साहब गुलिशन बरदर्स की मैं उनकी शफकतों और महबतों और हिस्तान मंदी को कभी फरामोश नहीं कर सकता अदब शाला की एक मुनफरी शक्सियत अनुमर सहाब के वक्त भी और उनके रहलत के बाद भी मेरी सर अदब शाला की यान बान शान वो जान कस्बा जलालपूर के अदब वगंगा जमनी तहजीब के चमनिस्तान जिसने हमेशा अपने खुन जिगर से अदब की याबियारी की बड़े भाईया मुतरम सन्ने खंजा जलालपूरी साहब अदब शाला के रूह रमा अदब की मिराश पर फाइज जिनकी खामा फरसाई को देखकर सारे उदबा डांतों तले अंगली दबा लेते हैं अंग्रेजी अर्दू हिंदी फारसी अर्बी जबान पर मजबूत गिरफ तरकने वाली शक्सियत अजीजरम मुहम्म्द जफर सा फाइजा बादी बागी साहब अदब हमारे अदब शाला के सरपरस्ट वन नहायत ही मुखली सुद्बा वो शौरा वो बलखुस नए कलमकारों की पजीराई और हिम्मत अफजाई करने वाली और हमेशा अदब की मेजबानी अदब की महमान नवाजी का जिसका तसवूर ही नहीं ऐसी शक्सियत और मुझे हावसला वो हम्मत देने में जो सरे फेरिस्त है वो शक्सियत हैं मुतरमलमकाम आली जनाब डाक्टर कमर अली शाह सहब भौपाल हमारे प्रोग्राम के रुह रमा जिनसे मैंने चंद दिनों में बहुत कुछ सेखने को मिला जो खुद अजीम और मशूर डाक्टर भी हैं लेकिन अमर के उस पड़ाव पर हैं कि जहां इनसान की सहत उसका साथ देने में खुद को कासी समझती है इसके बावजूद भी वो शक्स अदब की खित्मत करने के लिए 24 घंटे अपने आपको आमादा रखते हैं मेरी मुराद जनाब डाक्टर फखर आलम खान साहब की है जो आजम गर्व में तश्रीफ रखते हैं लाँ उनका साय हम सब पर और अदब पर काफी अरसे तक काईम और दाइम रखे अदब शाला की एक और शक्सियत कस्बा जलालपूर की अजीम वपाय के खतीब अल्लामा वो मौलाना हबिबूर रह्मान नूरी साहब जो मुताज तारुफ नहीं उन्हें देख कर ही कल्बी स सकून मैसूस होता है अदब शाला के हर परोग्राम में उन्होंने अपनी मौजूदी से चार चांद लगाया हम उनके भी शुक्र गुजार हैं अदब शाला के आहम रुक वह समा सेवी हम सब बिल खुसूस अदब के नौजवानों के रहनुमा मेरे बड़े भाई सेयद बरादरम और अदब शाला का दामे दिरहमे दमने सुखने मदद करने वाली शक्सियत जो मेरे लिए हमाला पहार जैसे हैं मौतरम मौम्मद अजीम साहब का आविश गिफ्ट कार्नर शमी मतहर सहब फैशन टस मुस्य और अदब शाला से और बिल खुसूस पद मुश्री यनवर जलाल पूरी सहब से जजबाती रिष्टा रखने वाला नौजवान कलमकार अबू हमज़ा जलाल पूरी सहब हमारे अजीज मीडिया एजिंसी के अबास वीडियो के मालिक वो ड हैस साली से बचाने वाले मिशल फलक साया बनकर अदब शाला की हफाज़त करने वाले मौतरम जनाब अकमल जलाल पूरी सहब अनमर सहब की तामीर करदा दर्सगा मिर्जा गाली बिंटर कालिज के सभी अराकीन बिल खुसूस मेरे मुखलिस व करम फरमा माश्टर शबीर हु पुरी सहब प्रिंस्पल मास्टर तिर्वईनी परसाद मिश्रा जी और उन सभी अरकान का अदब शाला के पिछले प्रोग्राम में शमूलियत और खुलूस का मैं तहे दिल से शुक्र गुजार हूं हमारे प्रोग्राम के सरपरस्त व कस्बच जलालपूर की नहायती नभी आहमस सहब कदम कदम पर मेरी रहरमाई वहासला अफजाई करने वाली शक्सियत मौतरम चचा इसरार बागी सहब बड़े भाई इबने अली जाफरी सहब हर्दी लजीश शक्सियत बरादरम नियास तविदी सहब बरादरम राशिद अली बच्चन सहब सहाफी निकिलाब उर्दू छोटे भाई मौम्मद मीसम सहब सहाफी अवद नामा भाई घंशियाम भारती मौतरम आरपी सिंग खो गई मुशायरों की आवाज अन्वर जलालपूरी पढ़कर मेरी अक्ल हैरान हो गई कि मौतरम की नश्रिनगारी एतनी जामे वो उम्दा की जैसे अलफाद की कहकशां सजा दी हो अदब शाला के मार्ग दर्शक वो शाहियत का रुदबा रखने वाले अदब व गंगा जमनी तहजीद के संगम हमारे मौसिन मौतरम अजीद हर्श वर्धन अगरवाल जी हिल्प यू ट्रेश्ट मेरे अदब साला के सभी मौजब व अजीज दोस्तों अन्वर जलालपूरी सहाब के फर्जंदान मौतरम शरियार जलालपूरी भाई शाहकार आलम गुर्डू व अजीजम डार्टर जानिसार आलम असिटेंट प्रोफेसर लखनो यूनिवस्टी जिनकी शफकतों वा मौबतों ने मुझे कभी एहसास नहीं होने दिया कि मैं बदमश्री अन्वर जलालपूरी का फर्जंद नहीं आखिर में उस अजीमल मरतबत वा मौजब खातून को मैं कैसे फरामोश कर सकता हूँ जो अन्वर साहब की कामयाब जिनदगी का जीना बनी अन्वर साहब को अन्वर जलालपूरी बनाने में उनका सद्ध थीसद ताउन रहा मेरी मुराद उनकी अहलिया मुतरमा से है जिनोंने मेरी हमेशा मा की तरह शफकत की अल्ला उनको शाहर का गम बरदाश करने की कुवत अता फरमाए और उनका साया हम सब पे काइम और दाइम फरमाए एक और शक्सियत हमारे मुखलिस डाटर अनिल किरपाथी जी की है जिनकी अ हमारे हमदर्दों में हैं मेरे अद्वी जौक के मौसिन वह हकीकी उस्ताद जिनकी अद्वी बुजर्गी का इतिराफ पूरी दुनिया करती है कस्बा जलालपूर का अद्वी तबका एक तरफ मुटरम की अपनी शक्सियत तनहा एक तरफ सब पर भारी नजर आती है कोहना म हमाश के शायर उस्ताद शौरा अलहाज जाहिज जाफरी सहब जिनके बगहर मौजूदी के अदव शाला का कोई भी प्रोग्राम होना नामुम्किन उनकी बुजर्गी और उम्र का पास्व लिहास करते हुए इस आनलाइन मुशायरे में उनका शामिल नहों पहुपाना हमा में उनकी सरपरस्ती इस प्रोग्राम में है और उनसे दिल से मौजद खावे हूँ आज के इस बेमिसाल आनलाइन आलमी मुशारा वो कवी सम्मेलर एंड वेबिनार जो अदव शाला अनमर्ज जलालपूरी के जेरे तमाम मौनकित किया गया है इन्शालला मुशायरों की ता प्रफिल की सदारत कौमी एक जहदी का पर्शम साथ समंदर पार भी उसी आनबान शान से लहराते हैं अदब जिनकी शहरगे हयात में शामिल है उनकी आदब की दो आँख हैं अर्दू और हिंदी की तरह हैं जिनके सीने में वतन की महबत कोड़ कोड़ कर भरी है तहजीब जो अदब की हर अबारत उनके कदमों पर सर बसوجود रहती है कलंदराना तबियत वसिकंदराना मिजज जमीन को आस्मान से मिला देने का होसरा रखने वाली शक्सियत मुतरमुल मकाम इजजत माब जनाब सेद सलाहुदीन साहब जो अदब की दुनिया में किसी तारुफ के मोत काज नहीं पद मुश्री अन्वर जलालपूरी की रूह में बसने वाले बलकि ये कहे दूं कि उनके कल्ब में सलाहुदीन बनकर धर्कने वाली शक्सियत अदब शाला उनका बहुत ही ममनून मशकूर है आज के प्रोग्राम की सदारत की उन्होंने मसनत कबूल फरमाई इस हम उनके बहुत शक्रों गुजार हैं इस प्रोग्राम के नाजिम वो अदब शाला को अंगली पकड़ कर चलाने वाले जिनकी शक्सियत अगर अदब और मुशारे से जुदा कर दी जाए तो अदब और मुशारे का कोई तसवर ही ना बाकी रहे मौतरम की निजामत मौजू को वो शक्सियत जो खुद एक काइनात है जो अदबिस्तान में मिसल आस्मान के पूरी तवानाई से साया किये खड़ा है जो एक जहित नहीं बलकि शजहात है जो इस दोर में अदब और मुशारे पर शफ्कत पद्री की मानिंद है घजल को महलों की रानाईयों से निकाल कर बेकस वो मजलूमों की आवाज बनकर इनकिलाब बर्पा करता हुआ मां के मुकदस कदमों पर लाकर सर खम करा देने वाला शायर जो कि इस वक्त इस को रह अर्ज का कोई भी गोशा ऐसा नहीं जहां उसकी मद्दाह ना हो जिसी कलंदराना मिजाज पर पूरी शहिंसानियत कुर्बान हम उनकी आनबान शान वो जान मौतरा मुनवार राना साहब के शुक्र गुजार है मुशारे की मुनफली शक्सियत और अपना मकाम खुद बनाने वाले अजाइम के शहिंसा जनाब अजम शाकरी साहब मुशारे के हर दिल अजीज शक्सियत हसन काजमी शहब मुशारे में सबका दिल जीतने वाला शायर सर्वेस अस्थाना साहब अदब का वो दरिया जो अपने साहिल पे आने वालों को कभी तिशना वापस नहीं जाने दिया मौतरा मौमद अली साहिल साहब आगरा नगरी से शामिल मौतरमा सरोनी राना साहबा अदबी मुशायरों में सिन्फ निसुआ की महजब खातून मौतरम शभीन अधिब साहबा जिनकी मुशायरों में अद्म मौजूदगी सद फीसल कामियाबी की जमानत होती है मेरे बड़े ही मुखलिस जिन से मेरे फैमली तालुकात हैं जिनों ने हर कदम पर मेरी नुमाइंदगी की और कोई दिन ऐसा नहीं कि मेरे परिवार की खरीयत ना दरियाफ्त करें बड़े ही शफीक और महर्बान डाटर हरी फैजाबादी साहब और अदब साला आप सबी शुरका का दिल की गहराईयों से खेर मगदम और इस्तिक्बाल करता है और मैं अपनी बात यहीं पे खत्म करके अब जलाल पूर की बहुत ही मुनफरी शक्सियाद जदील लव लहजे के मालिक मौतरम अकमल जलाल पूरी साहब से इलतेमास करता हूं कि वो माइक पर आएं और मौतरम पाद मुच्री मौतरम अन्वर जलाल पूरी साहब की हम ना ये दिन ना ये रात बागी रहेगी अपने मुनफरी लहजे में पेश करें शुक्रिया अकमल जलाल पूरी कहां बैट हैं यहां बलाएं यह क्या है जरा जाओ नजये और बैट घुक्ष terreणए में अंगरी टॉश है जपादे हम इसका है बलाएं यह घँ साव कि हम लाजा फरमाएं ना ये दिन ना ये रात बाकी रहेगी बस अलाह की जात बाकी ना ये दिन ना ये रात बाकी रहेगी नगर दिस में सदियों जमाना रहेगा सदा तो किसी का नसिका चलेगा हमेशा ना कोई जनाजा उठेगा ना खुशियों की बारात बाकी रहेगी बस अलाह की जात बाकी रहेगी ये दुनिया का मेला तो है चार दिन का ये दौलत करेला तो है चार दिन का ये सारा जहमेला तो है चार दिन का नगर मीना बरसात बाकी रहेगी बस अलाह की जात बाकी रहेगी और मक्तम लाजा फ्रमाएं बदन पर तु मिटी कही तिरा रहा है तू अनवर खुद अपने को बहका रहा है जो आया था कल देख वो जा रहा है यहां क्या कोई बात बाकी रहेगी बस अलाह की जात बाकी रहेगी ना ये दिन ना ये रात बाकी रहेगी बस अलाह की जात बाकी रहेगी जहां जख मुहेदर दुहो कर रहेगा रुखे जिन्दगी जर दुहो कर रहेगा लहु गर्म है सर दुहो कर रहेगा ना गर्मी ये जज़बात बाकी रहेगी ना ये दिन ना ये रात बाकी रहेगी और आखरी बंद लेगा फरमाएं जो पैदा हुए है तो मरना पड़ेगा नकी रहन से रबुत रखना पड़ेगा कयामत से जिस दिन गुजरना पड़ेगा अमल ही की साउगात बाकी रहेगी बस अला हकी जात बाकी रहेगी असलाम अलेगी अदर शाला इसके लिए आपका बहुत ही शुक्र गुजर है अब मैं आवास देने जा रहा हूँ हमारे करम फरमा चचचा इसरार बागी साहब को वो माईक पे आएं और अनुमर साहब की शक्सियत पर अपने ख्यालात का इजहार करें मौतरा मिसरार बागी साहब इसरार बागी को लिखी होँ अब ही जब आप से कहा जाएगा तब पढ़िये साहब माई कान कीजिए अपना माई कान कीजिए बागी साहब आपके आपसों ने माई कान कीजिए माई क बंद है आपका अजी सलोनी जी आखशा सलोनी जी आदाब असलाम आले जी वालेकुम सलाम मौतरा महां आवाज आई आज हम उस सक्सियत की यादगार में मुनक्पिद मिशायरा का समेलन में तस्रीफ लाए हैं जो तीन साल होने को जा रहे हैं हमारे बीच से अल्लाह ने ऐसी सक्सियत को उठा लिया है जिनको हम ताउमर भूला नहीं सकते हजराद अनुवर जलालपूरी साहब हम लोगों को अपना एक छोटा भाई मानते थे खास तोर से उनकी कुछ चीजे याद आज गयी हैं उनके कुछ खास पहली थे उन्होंने कभी भी किसी चीज का गुरूर नहीं किता उन्होंने हमेशा हमेशा अपने छोटों को इज़त दी उन्होंने जिन्दगी के हर सूबे पर नजर रखी वो मानते थे कि दर्द हो तो दवा करे कोई और मौत जब हो तो क्या करे कोई यह जन्वरी दो जन्वरी पीन साल होने को हैं हम लोगोंने बहुत कुछ खो दिया और खुदादाद तोहफा ता जलालपूर के लिए नहीं बलकि पूरी दुनिया के लिए साहिरी हो या जिंदगी का कोई भी पहलू हो मरहूम हर चीज को कुछ अपने अलग अंदाज से देख थे वो एक सहाफी भी थे निजामत तो कजम कूंती थी अंतर रास्ती अक्तर पर बड़े बड़े शायरों ने कोशिज की एक अच्छ नाजिम बनने की लेकिन वो नसीब में अन्वर जलालपूरी साह के ही निजामत आई वो पूरी दुनिया में उन्होंने अपने मुल्क की पर्चम लाराया उनके खास्तावर से गंगा जमनी ताजीब पर मुल्क का जो भी था वो बुक्त मुनसर था मैं ऐसे लोगों को मुबारक बात देना चाहता हूं जो मरहूम जैसी सक्सियत के बारे में हम लोगों को बार बार रहा दिलाते थे हमारे डाक्टर एस्पी साब बैठे विये हैं हमारे अजब शाला नौर जलालपूरी एप्स के एड्मिन बनकी अध्यक्ज कहिए हमारे डाक्टर हसन सही साब बैठे हुए हैं मैं एक बात जानता हूं कि सबसे ज़्यादा मकाम उन लोगों का मैं मानता हूं जो इस सम्मा को जलाए रखने के लिए पराबर कारकरम करते रहते हैं हमारे बीच में एडियम परसासन अधरणी संतोष कुमार जी जो मरहूम के सहदाई हैं मैं उनका शुक्रियादा करता हूं जितने भी सोरा है हदरात आज की इस मैफीर में हैं उनके तेरावे जनम दिन जनम सदी समारो परमुनकेजिस जलसे में हैं मैं सब का तहजिर से शुक्र गुदार हूँ और अमारे S.B. साभ डक्टर हसन साभ तो बड़े करीब थे और मैं अपने को क्या बताऊं और हूं जहां भी जाते थे लेकर जाते थे और कहते थे कि इसरार भागी देखो कुछ दुनिया कहां है क्या है कैसे है क्या क्या नहीं हैं, उनकी चीज़े कुछ आज भी मुझे याद हैं, दिल कहीं, जिस्म कहीं, रूफ कहीं, आदमी तूट के बिखरा, कभी ऐसा तो ना था, उनका कहना था, हम कासी काबा के लई, हम क्या जाने जगडा बाबा, अपने दिल में सब के उल्फत, अपना सब से र जिस्ट बना रखा था, इसकी खिर्मत की नी, तो मैं अब जादा क्या कहूं, याद आती है, मर्हूम की, भाई की, तो तवियत जो है, बिल्कुल नासाद हो जाती, ऐसे मोके पर, उनके, बेटे, शेरियार साहब हैं, डक्र साहब हैं, साकार साहब हैं, मैं अल्ला से दौा क करता हूं कि वालिद मोहतरम के बताए रास्ते पर इचल करके और उनका जहां तक हो सके, उनके नख्षे कदम पर चल भी रहे हैं, हम देख रहे हैं, इंटरनेशनल अस्तर पर, डक्र साहब, नाम हम लोगों का कर रहे हैं, जिले का कर रहे हैं, अपने मुल्क का कर रहे हैं, और आज पदम शरी मरहूम अनवर जलालपुरी साहब का तिहत तर्मा जनम देन, जो में पएदाईस का जसन है, एक तरफ तो खुशी है कि उनके जसन में पएदाईस के जसन में दूसरी तरफ उनकी यादे ताजा हो रहे हैं, और दिल जो है, वो कुछ पेताब है, कोई हमारे तमाम हज़रात मैमाने हैं, सुपरावले को, शुकरिया. बहुत बहुत शुक्रिया मुटर्म इसराबागी साहफ आपने अपने ख्यालात का और अपने जजबात का जो अनुवर जरारपुरी से इसहार किया है बहुत ही खुबसूरत अंदाज में पेश किया हम इसके लिए आपके बहुत ही ममनून और मश्कूर है मुटर्म हसन काजमी साहब भी हमसे जो शुक्रिया है आदाप काजमी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आदाप बहुत बहुत शुक्रिया नुसरत अतीक साहबा आपका भी शुक्रिया अब मैं उस शक्सियत को आवाज दे रहा हूँ यो कि अनवर जलाल पूरी साहब के घरेलू तालुकात हैं उनसे उनके उस्ताद भी रह चुके हैं हमारे कस्बे की बहुत ही मुनफरी शक्सियत मुहतर मुकाम अल्लामा मौलाना आली जनाब हभीबु रह्मान नूरी साहब वो माईक पर तश्रीफ लाएं और अनमर साहब से अपने मरासिम अपने तालुकात और अपने जजबात का इजहार करें वो माईक पर तश्रीफ लाएं मौतरम नूरी साहब देखिए मुलान नूरी वाला देखिए वहां से असलाम अलैकुम आदाब बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम सद्रे मुशायरा मस्दरِ خلوص و महबत आली जनाब से सलाहुद्दीन साहब अश्रफी उल्जी लानी दर्गाह मौला हुजूर्मख्दूम अश्रफ मौजज शौरा एकराम वदानी शवराने मुलक मिल्लत शहजादगान पद मुशिरी अनवर जलाल पूरी मरहूम मकपूर इज़त माब जनाब संतोष कुमार सिंग सहब पी सी एस एडियम एडमनिस्टेशन अजुद्धिया शहज़ इल्मोफन ताज़दार नकाबत जनाब डाक्टर कलीम कैसर सहब पैकर इखलास औ करम जनाब सेद फैज़ान अशरफ सहब चांद भाई अशरफी उल्जीलानी कि छोचा मुकदसा अदफशाला अनवर जलाल पूरी के फाउंडर और कन्वीनर जनाब मुहतरम डाक्टर हसन साईथ सहब साईथ जलाल पूरी सामाईन बातमकीन नाजरीन किराम आज मुझे बड़ी मसर्रत और खुशी महसूस हो रही है अपने उस्ताज गिरामी आलमी शोहरत याफ्ता शायर और एनाउंसर जनाब अनवर जलाल पूरी साहब की शक्सियत पर कुछ लखकुशाई करने का हुक्म हुगा है इसके लिए मैं बानियाने मशायरा का बहुत ही मम्नून और मश्कूर हूँ हदरात मर्हूम अनवर जलाल पूरी जलाल पूर के एक बड़े ही दीनदार खुदार खानदान के चश्म चराग है उनकी परवरिश दीनी और अद्वी माहौल में हुई अलिया कामलीन और बजर्गान दीन से अकीदत और महब्बत का वालिहाना लगाओ हमेशा उनके खानदान की पहचान रहा है सूफिया और सुलहा के फैज और फैजान से उनके आबाव अजदाद और उनका खानदान हमेशा मुस्तफिजों माला माल रहा नूरानियत और रूहानियत के इसी माहौल ने जलालपुर के नूर को पूरी दुनिया में मशहूर करके इल्मो फन का कोह नूर बना दिया और अनवर सहाब अदबो शायरी के दिल की धड़कन बन गए फिर दोसे बरी अनवर जलाल पूरी सहाब बड़े हसीन और घजब के जहीन थे अगर कोई उनका तारुफ और उनका इंट्रोडिक्शन सिर्फ नाजमे मुशायरा की हैसियत से कराएगा तो मैं उससे बिलकुल इखतलाब करूँगा क्योंकि वो अदीब भी थे खतीब भी थे नकीब भी थे कलंकार भी थे सहाफी भी थे मुफक्किर भी थे मुसलिब भी थे बहुत सारी खूबियों के वो हामिल थे वो खुद अपनी एक किताब अपनी धर्ती अपने लोग में एक जगे लिखते हैं के मुशाइरे की दुनिया ने मुझको एक हैसियस से मेरी शाइरी को जुजवी तोर पर नुकसान भी पहुचाएं फिर वो वज़े भी लिखते हैं के इस से मेरी शक्सियत यक रुखी होकर रहे गए जलवाए अनवर मुलाहिदा फर्माए अभी आखों में शमय जल रही है प्यार जिन्दा है अभी मायूस मत होना अभी बीमार जिन्दा नादरीने कराम मुल्क औ मिल्लक का दमाग शेर औ अदब की बड़ी बड़ी प्रसनाल्टी जनाब मनवगर राना साहब से लेकर जनाब शेहर यार जलाल कूरी तक इस तारीखी आनलाइन मुशायरे से कनेक्ट हैं बेहत खुशी है खुल्द आशियानी अनवर जलाल पूरी साहब मैं क्या अर्ज करूँ मुश्कुराता हुआ चेहरा इल्म औ अदब पर मकमल पहरा हाया में डूबी हुई निगाहें मुजाहिद जैसी अदाएं नपी तुली बात हैं मशायरे में जागी हुई रात हैं धीमी धीमी चाल इसके बिलाल कुषादा पेशानी मगर सपर महरबानी हजरात ये सारी चीज़ें अगर एक जात में एक जगे जमा हो जाएं तो वो जात बनती है नवर जलाल पूरी की तशवर में मेरे हर दम वही चेहरा निकलता है के सूखी शाक पर जैसे हरा पत्ता निकलता है बदल उस्ताज अनवर का अगर ढूंडो जमाने में बहुत ढूंडो गे तब जाकर कोई वैसा निकलता है हमारी प्यास सच्ची है हम इसमाईल वाले हैं जहाँ यडी रगड़ ने हम वही दरिया निकलता है सामई इने कराम अनवर साहब की जिन्दगी से जुड़ी हुई एक बात की तरफ और मैं आपकी तबज्ज़ चाहेता हूँ अनवर साहब के अहबाब खास कर उनके तलामजा और चाहने वाले उनको माश्टर साहब के नाम से पुकरते थे वो इंडी कालिज के प्रोफीसर थे तो लोग उनको माश्टर साहब कहते थे तो वो खुशी का इज़ार करते थे और इसे कबूल भी करते थे और हकीकत भी यही है कि मास्टर साहब का लकप कोई मामूली और छोटा नहीं होता अगर उसकी हैसियत और एहमियत समझी जाए तब उनका मुशाहिदा जतना अजीम था उनका तजर्बा भी उतना बड़ा था अपनी एक किताब में लिखते हैं कि मुझे अमरीका के तकरीबन डिएर सो अमरीका के तकरीबन डिएर दरजन बड़े शहरों में जाने का इत्वाक कुआ अनवर साहब लिखते हैं डिएर दरजन अब आप अन्दाजा लगाएं कि उनका मुशाहिदा कितना आजीम रहा होगा और उनका तजर्बा कितना बड़ा रहा होगा काबलियत और खूबिया तो हमेशा अपना लोहा मनवा लेती है बाद इंतिकाल हकूमत हिंद ने उनको पदमश्री से नवाजा इसकी जतनी भी तारीफ की जाए कम है और इसके लिए हम हकूमत हिंद के बड़े ममनून और मशकूर है सामाईने कराम अगर कोई मुझसे ये कहे कि अनवर साहब की निजामत और दीगर नुजमा की निजामत में कोई वाज़ फर्क आप बताएं तो मैं एक बात बहुत मजबूती के साथ यकीन की मन्जिन में कह सकता हूँ कि अनवर साहब की निजामत शायर और शायरी दोनों का तारूफ हुआ करती थी दोनों का इंट्रोडिक्शन हुआ करती यही वो जोहर था जिसने अनवर जलाल पूरी साहब को तमाम नुजुमा में मुम्तास करता था यही वो खूबी थी जिसने अनवर साहब को धर्ती की पस्तियों से उठाया और आस्मान शुहरत के आस्मान पर बिठा दिया और वो शायर और शायरी दोनों के दिलों की धरकन बन गए जलवे अनवर मुलाहिज़ा फर्माएं हमसे महबत करने वाले रोते ही रह जाएंगे हमसे महबत करने वाले रोते ही रह जाएंगे हम जो किसी दिन सोए तो फिर सोते ही रह जाएंगे हजरात अन्वर साहब की शख्सियत मतनवे होने के साथ साथ बड़ी ही वजादार बहुत खुद्दार मुत्वाजे शीरी सुखन मतीन संजीदा काबिल अकबाल मंद बालिग नजर रोशन खयाल मैं क्या क्या अर्ज़ करूँ मुझको भी मुलक और बाइरुने मुलक जाने का इत्फाक हुआ है मगर मैंने आज तक इतना शीरी कलाम किसी को नहीं देखा जब वो बोलने पर आते थे तो बोलने का हक अदा कर देते थे जब वो बोलते थे तो जमाना सुनता था दुनिया सुनती थी अहल इल्म सुनते थे अवामों खवास सुनते थे और जब वो किसी का तारुफ कराते थे यकीन जानिये हस्ता हुए आदमी रो पड़ता था वो एक बाखबर होश्मंद शायर थे इसलिए उनके यहां माजी का दुब भी है हाल का शिक्वा भी है और मुस्तक्बिल की आहटें भी है उन्होंने कभी जबान के चटखारे की शायरी नहीं किये वैसे तो आप शायरी की जिस मैदान को उठा कर दिखाए आपको अन्वर साहब उस मैदान में मुश्कुराते हुए नजराएं हम्द हो नात हो नजम हो घजल हो मरसिया हो कसीदा हो सलाम हो कोई ऐसी सिन्फ नहीं है जिसको अन्वर साहब ने हाथ में लगाया हो जिस पर उन्होंने अपनी कामियादी का जंडा ननसर किया हजरात बेपना खूबियों के हामिल थे आज उनकी जनाब में जो ये नजरान यकीदत और खराजे महबत पेश किया जा रहा है मैं आप से अर्ज करूंगा कि उनके नकूशे वफा पर तालीम के लिए जो वो सोचते थे मुल्क के लिए जो वो सोचते थे अर्दू अदब के लिए जो वो सोचते थे शेरो शायरी के लिए जो वो सोचते थे उस पर चलने की दरूबत है उस पर आगे बहने की दरूबत है अनवर सहाब जलालपूर के हैं और जलालपूर अनवर सहब का है अनवर जलालपूरी और जलालपूर दोनों एक दूसरे के लिए लाजम मल्जुम जिन्दगी भर उनका तालुक जलालपूर से काइम रहा और बादे इंतिकाल भी अपनी किताब में लिखते हैं कि अगर जलालपूर के अद्वी और मजभी माहूले मेरी तर्वियत और मेरी परवरिश न की होती तो मेरी शायरी और मेरी श्क्सियत में इतनी चमक पैदा न होती आप अंदाथा लगाएं जलालपूर से उनको कितना प्यार का और जलाल पूर वालों ने भी हमेशा हाक अदा किया सराखों पे बिठाया, दिल से लगाया महबतें पेश की, चाहतें पेश की और इस बात को कहने में मैं कोई कोर कसर और जिजक महसूस नहीं करता कि आज दुनिया के नक्षे पर आदबी और जुग्राफियाई लिहास से जलाल पूरे जो चमकदार नुक्ते की तरह रोशन और मनवर है इसमें बहुत बड़ा बालिदान जनाब अनुमर जलाल पूरी का सामाईने कराम बहुत बड़ी बड़ी शख्सियत है इस मुशायरे से जुड़ी हुई है और हम सब को सुनना चाहते है उन्होंने मकान बनवा लिया था लखनौ में मगर इसके बावजूद जलाल पूर से उनका तालुक कभी कमजोर नहीं हुआ हमेशा मजबूत रहा इंतिकाल हुआ लखनौ में तो रुखबाद जलाल पूर जलाम बेटकर नगर की कवरस्तान ने कहा आजा मेरे लाल मेरी गोद्म अनवर साहब को लखनौ से लाया गया और अपने आबाव अजदाद और अपने वालदेन के कुर्ब में वो हमेशा के लिए अबदेनीट सो गए सलाम हो जलाल पूर के उस नूर पर सलाम हो दुनिया ए मशाहरा के उस मुजाहिद पर सलाम हो शेर और शायरी के उस सिपाही पर मैं उनकी नमाज जनाज़ा पढ़ा कर थोड़ा सा कद्रे कल्वी सुकून तो महसूस कर रहा हूँ में आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं अनबर जलाल पूरी साहब को तब तक याद करता रहूँगा जब तक मैं वह खुद जिन्दा रहूँ तुम्हारी याद की खुश्बू मेरे दामन से लिप्ति है तुम्हारी याद की खुश्बू मेरे दामन से लिप्टी है बहुत अच्छा सा लगता है तुम्हें ही सोचते रहना जब उनकी यादें आती हैं तो समझ में नहीं आता कि किन किन बातों से दिल बहलाएं और किन किन बातों से पे खुशिया मनाएं ढ़लने लगी थी रात कि तुम याद आ गए धलने लगी थी रात कि तुम याद आ गए फिर यू हुआ की रात बहुत देर तक रही आखर में मैं पिर बानियाने मुशायरा का शुक्री आदा करता हूँ खास कर अपने करम फर्मा डाक्टर हसन सईच सहब का अदबशाला का और आखर में मैं अपनी तरफ से और आप तमामी हजरात की तरफ से खिराजी अकीदत और नजराने महबत के बेशमार हारो फूल जनाब अनवर जलाल पूरी की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ के इल्म और फन के जाम से वो इस कदर मखमूर था रिंदे साकी मदीना बेपिये मसरूर था और इसके सर्वर की बदालत इतना बेहतर हो गया इसके सर्वर की बदालत इतना बेहतर हो गया इतना बेहतर हो गया के उसने जो कुछ लिख दिया कागस पे पत्थर हो गया फरवर दिगार आलम की बारगाह में दूआ है कि रब करीम मरहूम औ मखफूर अन्वर जलाल पूरी के दरजात को बलंद फरमाए और उनके अधूर खाप को उनकी गाइड लाइन को उनके नकूश वफा पर हम सब को चलने की तौफीक अता फरमाए और उनकी कबर पर रहमत औ नूर की बारिश नादिल फरमाए वा आखरो दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब लामीन असलाम और लोगाए बहुत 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 शुक्रिया मौतरम आपके किन अलफाज की मैं खोबी बयान करूँ आपने अजब शाला के प्रोग्राम में अपनी तक्रीश से जान पाइदा कर दी बेपना हम आपके मशकूर हैं हमारी इस प्रोग्राम में आज किये सदारत की मसनत पर जलबा फ्रोज कौमी एक जहती का पर्चम सा समंदर पार भी उसी आन बान शे लहराते हैं अदब जिनकी शहर अगे हयात में शामिल है उनकी अदब की दो आँख हैं अर्दू और हिंदी की तरह हैं जिनके सीने में वतन की महबत कोड़ कोड़ कर भरी है तहजीब अदब की हर अबारत उनके कदमों पर सर बसुजूद रहती है कलंदराना तबियत वसिकंदराना मिजज जमीन को आस्मान से मिला देने का होसला रखने वाली शक्सियत महतरमूल मकाम इज़त माब जनाब सेद सलाहुद दीन साहब जो हम से जूट सुके हैं हम उनके बेह पनाश शुक्र गुजार हैं हमारे इस प्रोग्राम के कर्मीनर और इस प्रोग्राम को उशायों पर ले जाने वाले मेरे बहुत ही करम फरमा बगहर उनके अदशाला प्रोग्राम करने की सोच भी नहीं सकता मौतरम की क्यादत वो तहजीब से उनके खिदमत को जो जड़बा रखते हैं वो अदब के इस दोर की तारीकी में मशल लेकर ढोने से दूर दूर तक नज़र नहीं आती उनकी महबतों और शवकतों ने मुझे एक परिवार जैसा प्यार दिया और अदब शाला को जो सहरा दिया और उसके बालों पर अता किये हमारे मुस्तक्बिल में उनसे बहुत से उम्मिदे वावस्ता है और अदब भी उन पर बहुत पूर उम्मीद है इश्वर उनका साया हम सब पर और अदब शाला पर यह काईम दायम रखे मौतरम वह हम से जूट चुके हैं हमारे कर्मीनर मौतरमूर मकाम जनाब संतोस कुमा सिंग्स सहाब PCS ADM Administrator युद्धिया तुम्हारा आजम सलामत तुम्हारी उम्र दराज तुम्हारा आजम सलामत तुम्हारी उम्र दराज जमाना तुमसे बड़ा काम लेने वाला है बहुत बहुत शुक्रिया मौतरम अब मौश्रक्सियत को आवाज दे रहा हूँ मौतरम मौश्रक्सियत को आवाज देने जा रहा हूँ जो की खुद एक बजम है कहकशा के आर्गिनाइजर इन्होंने मौतरम अन्वर जलाल पूरी सहब एक मजमून लिखा था खो गई मौशायरों की आवाज अन्वर जलाल पूरी जिसको पढ़कर मैं मौहियर लुकूर रह गया कि इनकी खामा फरसाई का ये अंदस मैं मौतरम अन्वर ककर सहब से गुजारिश करता हूँ कि वो माईग पर आए और अपने जजबात अन्वर सहब की शक्सियत पर बयान फर्माएं मौतरम अन्वर ककर सहब कहकशा की आर्गिनाइजर माईग पर शुक्रिया जुनाव सबको आदाब है कहकशा शायरी ग्रूप प्रयागराज की पावन धर्ती से आनन्द ककर का आदाब अदब शाला अन्वर जलाल कुडी द्वरा आयुजित आनलाइन आलमी मुशायरा एक नया तजर्वा है जिसके लिए आप सब मुबारग बाद के मुस्तहिक है मुझे यकीन है अन्वर सहाब का आशिरवाद हमारे सब के साथ है और आज की ये मेपिल बहुत ही पसंद की जाए ही सब के दोरा जनाब अन्वर सहाब क्या खूब कह गए हैं कि गुलों के बीच में मानिंद खार मैं भी था, फकीर ही था, मगर शानदार मैं भी था ना जाने कितनी मैफिलों में इस शेयर को हमने पढ़ा और ये हमारे लिए एक आशिरवाद जैसा ही है कि हमें ये शर्फ हासिल है कि मेरी मुलाकात उन से हुई ये शेयर जो भी मैंने पढ़ा वो अन्वर सहाब की शक्सियत पर पूरा सही उतरता है इसा यू है कि सहित का मक्का कहे जाने वाली धरती जलालकुर पर ही अन्वर सहाब से मेरी पहली मुलाकात खर्ना परिवार की बैठक में कुई अन्वर सहाब उससे मिलने सिर्फ इसलिए पढ़ारे कि जलालकुर के खर्ना परिवार का दामाद आया हुआ है कितनी जरा सी बात थी अगर उस आदमी का शिष्टाचार देखिये कि वो एक बुलावे पर हाजिर हुआ क्या सादगी क्या बड़कपन क्या शिष्टाचार फकीरी की जीती जाकती मिसाल थे अन्वर साथ वो उनका आके बैठना अदब से बात करना वो सद्री की दाई जेव से लाल डायरी निकालना वो कुर्ता, वो दाड़ी वो आखें, वो चश्मा वो सब आज एकदम आज भी एकदम आखों में पसा हुआ है एक घंटा उनकी मुलाकात नजाने जीवन के कितने तज्यूरबात उन्होंने हम से शेयर किये हम सब वाते एकदम उनको मिस्वराइजड बैटे देख रहे थी ये शायद उनके मिजास की फकीरी ही थी कि उनकी बातों में जमाने की हिस्सेदारी बहुत पाई जाती है समाज के बदलते मिजास पर उनकी पैनी नज़र हुआ करती थी उनके कलाम में बेल्कल साफ नज़र आती है आम जंगता से वो सहस्ता से जुड़ जाते थी दूसरी बात मुझे जो बहुत परभावित करती है जराब अनवर जलाल जलालकुरी साहब की वो है उनकी हर शेयरो शायरी के मंच से अपने कलाम वसंचालन में भाई चारे का पैगाम देने की जिम्मेदारी अरी ललक वो साफ उनकी जटपटाहत उनकी वेचैनी उनकी आँखों में उनके शब्दों में एकदम साफ नज़र आती थी जो सीधे शोताओं के दिलों पर असर करती थी वो कभी ना तो हिचके और ना शब्दों को तोड़ा मरोडा सीधी सच्ची बाद ही उनका व्यक्तित्व बयान करती थी उनकी यादों को प्रणाम करते हुए अपनी शब्धांजली को इस शेर से विराम देना चाहता हूँ जो भी है नफरत की दिवार गिरा कर देखो तोस्ती का भी जरा रस्म निभा कर देखो कितना सुख मिलता है मालूम नहीं है मुझको अपने दुश्मन को कलीजे से लगा कर देखो कि हमको सीख देकर अनवर साहब गया है हमारी अबना कोशिश है कहकचा के मन्ज से कि अनवर साहब से सब का तारूफ हो सब उनके कलाम को जाने और आखरी बार जो अभी जनाम ने थोड़ी देर पहले कही कि अगर उनको सिर्फ मुशायरों की जानिब से याद किया जाएगा तो मैं सिर्फ इतने ही कह सकता हूँ खो गई मुशायरों की आवाज मगर जहां तक उनके कलाम की बात है उनकी शाहिरी की बात है उनके साहित की बात है मुझे ऐसा लगता है और छोटा उन बड़ी बात किया रहा हूँ, एक नए सफर की शुरुवात होने ही वाली है, अब हमारे सब सदियों के कलाम, उनकी शेरोशायरी, उनके साहित पर गुफ्तबू करते ही रहेंगे और करते ही जाएंगे, छायद उन नई गहराईयों और उचाहियों को हम जान सके जिनको वो हमारे लिए हमारी सौगार के रूप में, हमारी धरोगर के रूप में छोड़ दो, धन्यवाद, थैंक्यू बेरे बाच, आलावाद, बहुत बहुत शुक्रिया, मौदला माना कककर सहाव, बहुत हसीन जमील गुफ्तबू आपने की आज के प्रोग्राम में, थैंक्यू, इसके लिए आपके बहुत ही मशकूर हैं, अब मैं आप लोगों के से बड़े ही माजरत के साथ, अपना मुक्तसर सा एक मकाला जो अन्मर्ज सहाब पे है, जो मैंने आज के प्रोग्राम को वेबीनार का रूप भी दिया है, मैं इसको पेश कर दूँ, फिर अप अबस्तन काजमी सहाब, शेरियार भाई, इसरार बागी सहाब, इस अब हम से जूट चूटे हैं, कि हर एक जबाँ पे तेरा तजकिरा अभी तक है, जहां को छोड़ गया तू, यकी नहीं होता, जहां को छोड़ गया तू, यकी नहीं होता, इस कुर्रा अर्ज पर, शबो लोज करोडों अफराद पैदा होते हैं, और लाखों इंतिकाल फर्मा जाते हैं, ये फित्रत कुदर्ध है, जो अफराद इंतिकाल फर्मा जाते हैं, वो वक्त की girदिश की नजर हो जाते हैं, बहुत कम ऐसे खुश्वक्त आश्खास होते हैं जिने उनके इस दारिफानी से कुश कर जाने के बाद भी याद किया जाता है इनमें भी चंद लोगों को कुछ माह में और कुछ लोगों को चंद बरसों में उनकी ही तरह उनकी याद को भी जेरे माजी दफन कर दिया जाता है लेकिन इनमे कुछ अफराद ऐसे होते हैं जो अपनी इल्मी सलाहियतों और अपनी इनसानियत और अपनी शक्सियत को इल्म की बेना पर इतना बुलंद कर लेते हैं कि उन्हें नावगए रोजगार कहा जाता है आईसी शक्सियत जो हमेशा लोगों के जहनों में जिन्दा रहेगी पदम श्री मौतरम अन्वर जलालपूरी की थी मरहूम का आबाई वतन इल्मौदब का गहवारा कस्बा जलालपूर जो की माजी में कभी जिला फैज़ाबाद का हिस्सा हुआ करता था जो की भगवान श्री राम जी की जाए पैदाइफ भी है और हज़रत आदम के बेटे हदर श्रीश पैगंबर की कबर मुबारक भी शेख इमाम बक्ष नाशिक का भी और ख्वाजा हैदर अली आकिश का भी तालुक रहा है ऐसाई कस्बा जिलाम बेटकर नगर का हिस्सा बन चुका है जो की चारों सम्त से वलियों मुनियों रिशियों के वजू से घीरा और तमस नदी के किनारे पर आबाद है जहां की बड़ी शक्षियतें पाइदा की हमारा ये जान से अजीज मुल्क जिस वक्त गुलामे की आहनी जनजीरों में जकड़ा था और इनसानियत की आखें अशकबार थी और सभी अफराद गुलामे के जनजीरों को तोड़ने के लिए जद्दो जहर कर रहे थे किसी यसना में मर की दूर्बेनी नजर उनके सहीफा आमेज पेशानी पर पड़ी जो मिसले नूर लगा तो उनका नाम अन्वार अहमत तज्वीज पाया और यही नूर सारे जहान में अन्वर जलाल पूरी बनकर फैल गया इस हकीर की सबसे बड़ी खुश्किसमती ये है कि मुझ जैसे कम ग मुलूश रफकत हैं वो सरपरस्ती नसीब हो गई और मेरे और मेरे शोर की बेदारी इसी इलमी वार्दबी और गंगा जर्मनी तहजीब की दर्सगा में हुई मरहूम से मेरी बेश्टर गुफटगू उनके तजरुबात मुशाहदात अद्बियात समाजियात लिसानियात इखलाकियात गजलियात तजरुबात एसासाद वो किरदार साजी बगएरा पर रही मैं अपने दो शेयर से मरहूम से अपनी वाबस्तगी बयान करता हूँ जिस तरह सितारों से है महताब का रिष्टा और जैसे हो इन आखों से हर खौब का रिष्टा सब काविशे मनसूब उसी जास से मेरी था जिससे मेरी जिससे मेरी जिस्त के हर बाब का रिष्टा पुदरत ने मरहूम को इनसानियात का ऐसा अलमबरदार वो गमगोसार वो मसिया बना कर भेजा की अगर कोई होगा भी उनसे मिला तो उसे गोगाई मिली ना बीना आया तो बीना ये ले गया वो यल्म की तशनगी लेकर आया तो सरसब्स वो शादाब होकर गया मुफलिस वो नाचार आया तो तवनगर वो खुश होकर गया रोता हुआ बच्चा आया तो हंसता हुआ गया हता कि जो भी हाजत मंद आया हाजत रवा होकर गया उनके नजदीक ना कोई काला ना गोरा, ना आका ना गुलाम, ना अमीर ना गरीब, ना कोई मसलक या मख़भी भेदभाओ, हर किसी को शवकत और महबत भरी नजरों से देखते, जिससे भी मिलते, बड़ी बुर्दबारी से फौकुत पहले सलाम करते, और खेरियत दरियाफ् उनकी शवकतों का ये आलम कि यतीम अगर कोई बच्चा उनसे मिले तो उसे अपनी यतीमी का एसास भी नहो, इस इनसानियत का सबक गीता के 35 में और 47 में शलूक में मरहूम ने बड़ी खुबसूरत अंदाग में पेश किया है, वो जिसके दिल में नहीं खौहिश हैं, उसी तेरा जग में कोई कारोबार, अमल ही के उपर, तेरा अख्तियार, अमल जिससे फल की भी खौहिश नहो, अमल जिसकी कोई नुमाईश नहो, पुदरत ने अंदाज तकल्म मुतखातुब ऐसा दिया कि अगर गुफटगू या खिताब करने पर आ जाएं तो अलफाज सर बस मुला, वो आपका गरवीदा हो गया, और इसके अंदर इनसानियत की कद्रे नुमाया हो गई, मुतरम ने अपनी इलमी सलाहितों और किरदार की बिना पर अपनी शख्तियत को पुखतगी की मेराज पर पहुँशा दिया, एक पुखता इनसान की पहचान यही होती है, कि वो अपने इलम को तजरुबात और मुशाहिदा से इजाफा करके अपनी फिक्र और अमल को पाए तक्मील तक पहुँचाता है, और दुनिया से मार्फत का रिस्क लेकर अपने जहनी वजूश से मुस्तक्बिल की मनजिलों को मकमल करता है, जिएसे वो नावगए रोजगार श शेर से अपनी बात खत्म करता हूं, सारी बातों केहीं सी करता हूं कि सारे सामखिन हम जोन्से जूट सुके हैं, मुशारे का आगाज होना चाहिए, कि आवसाफ तेरे कैसे बया हो मेरे साहब किस जा मैं तुम्हें ढूंडू कहां हो मेरे साहब एक बार सदा दे दो जहां हो मेरे साहब किस जा मैं तुम्हें ढूंडू कहां हो मेरे साहब एक बार सदा दे दो जहां हो मेरे साहब शशदर हैं परीशा हैं तेरे चाहने वाले बैद कशे मुलाज़ा फरमाए कि शशदर हैं परीशा हैं तेरे चाहने वाले हद दरजा नीम जां हैं तेरी गोद के पाले बहुत बहुत शुक्रिया मौतरम काफी लेट हो रहा है अब मैं बगए किसी तमहींद के अपने सरपरस अपने मुखलिस अपने उस्ताद जलाल पूर की बहुत ही अजबी शक्सियत बाबा बरुवा दास पीजी कालिज के प्रिं अधब शाला अन्वर जलालपूरी की योड़ से आयोजित पदमश्री अन्वर जलालपूरी साहब के जन्दियस के उसर पर मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आप सब का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं शहर यार भी दिखाई करता हूं डाक्टर कलीम के सब बहुत संशेप में मैं अपनी बात रखना चाहूंगा अन्वर साहब से मेरे व्यक्तिकत तालुग और कई संयोग हमारे उनके मिलते जुलते थे मसलं में जिस कॉलेज से नौकरी की शुरुवात की उसी संसान के डिगरी कॉलेज मेरे परिस्पल हूं एक रिस्ता तो ये बनता है दूसरी नौकरी 1973 में उन्होंने नरेंद्र विटर कालेज जलालपूर से शुरुवात की, उस कालेज की स्थापना मेरे बाबाजी ने की थे, मेरे पिता जी के ओदोस्त थे, मेरे बच्चों के सिक्षक थे और मेरे बच्चों के भी दोस्त थे, एक विराड वेक्तित कब सिमट के छोटा हो जा थी ती मेरे इस सामने से रोज कालेज जाते थे अक्सर मुलाकाक नोसे हो जाये करते है जाहिए सいき बात है मेरे बड़े तालुकात उसे रहे होंगे उनके बच्चों से हैं शहरिया राज उनके बनाई हुई इमारत जिसको है मिरजा गाले विंटरमियट कॉलेज कहते हैं आज उसके मेनेजर हैं अनुवर साहब की तपस्या का एक बहुत बड़ा तीर्ट इस्तम वो इंटर्वियर्ट कॉलेज है मैं यह बात इसले कह रहा हूं कि सिर्फ वो शायर नहीं थे शिर्फ वो कभी नहीं थे मुशायरों का निजामत करने वाले नहीं थे उनकी द्रिस्ट्री उनकी सोच बड़ी व्यापक थी एक अध्यापक के लिए स्कूल बनाना कितना कठीन हो सकता है इसकी वारे में हम लोग स सोच सकते हैं लेकिन खड़ा करके दिखाया है मुशायरों की नजामत करते थे द्रिस्ट्री वो हमेशा व्यापक रखते थे और हम लोग ने एक संस्था ही वनाई थी विचार मंच जिसके उसनक्षप हुआ करते थे बाव जीया लाल जी उसके अध्यश होते थे और मैं उस खूष्ठी के लिए दो ही आदमी तो चाहिए है मैंने पूचा वो दो आदमी को का एक आप यह आपका आपका जुड़तेते हैं और अनोर साहब से ऐसे ही लोग उनको शब्दों के जादूगर कहा करते अक्सर मैं सुनता हूं कि बहुत बढ़िया निजामत करते थे लेकिन वो निजामत करते करते मुशारे में किस संजीद्गी से किस शराफत से बातों को बदलते थे और चीजों को पकड़ते थे मैं एक दो किसे उस तरह के सुनाओंगा एक बार मैं उनके साथ आतरौली लग रहा है कि वह नीचे बैठे हैं और बाकी लोग उपर बैठे हुए है तो तुरंत रूने एक जुम्ला बनाए जिन लोगों में वजन बहुत ज्यादा होता है वह तराजू का वह पढ़ना प्राया नीचे जुका होता है और जिनमें वजन कम होता है वह पर उठा हुआ होता है तो हम लोग उपर बैठे हैं हमारा वजन कम है और जो लोग नीचे वेखे हुए हैं उनका वजन बहुत ज्यादा है बात को समालने का बात का संभालने का उनका सलीका आप देखिए एक बार मिर्जा-गालिव स्कूल में मुशारा हो रहा था बहुत पहले की बात है तब उनसे मेरा बहुत गहरा जुड़ाव नहीं था अचानक कहीं से एक आवाज आई हूटिंग की उन्होंने एक आवाज आई तुरन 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 एक जुम्ला कहा कि आप जहां से बोल रहे हैं वहां मुझे जो गाले उसको गाना कहते हैं और जो गा न सके उसको गाली कहते हैं तो जो लोग गा नहीं पा रहे हैं वो गाली बोल रहे हैं अच्छी बात है प्रैक्टिस करिए आपको भी गाना आ जाएगा इस तरह की बातें वो कहा करते थे ऐसी शक्षियत को हम लोग यहां पर आज एक अठा हुए हैं उनके 74 में जनम दिवस पर इस अवसर पर अदब शाला जिसकी शुरुवात दो जून 2018 को हमारे बगर नो बैठे हुए लक्टर सही साहब ने किया मैं इनकी बहुत-बहुत मौरगबाद इनको देना चाहूंगा कि अदब शाला को इनोंने अनुवर साहब क उस दायरे में बांध कर रखा है पिछले दो साल से शायरी के हिंदी के उर्दू के अशार में सुनता आ रहा हूं अंग्रेजी के तमाम उसमें लेक्षर भी डिवेट्स भी होती है वो भी सुनता हूं लेकिन जहां भी विचलन हुआ जहां किसी ने ट्रैक बदला तुरंत इनका अनुशासर गडंडा इनकी चाबुक खड़ी हो जाती है कि अनुवर शाहव की अदफ साला है इसमें अदफ के दायरे में रहकर के ही बात करनी है और यही बात कारण है कि पिछले दो साल सी ये ग्रूप बिल्कुल सकुसल सफलता पूरवक चल रहा है बहुत सारे ग् अध्यम से इन्होंने पूरी अधवी दुनिया को जोड़ रखा है पूरे हिंदुस्तान को जोड़ रखा है और पूरे जलालपुर को अनुवर साहब के महाने हिंदुस्तान से जोड़ रखा है मैं जिस कॉलेज पढ़ाता हूं उसके संस्थाफक वह वरुवा अदास जी हुआ करते थे बहुत सिद्ध पूरुस्ते संथ हैं उनको मरे हुए 50 साल हो चुके वह प्राया कहा करते थे कि जलालपुर में तीन चीजे एक तो जलालपुर का गंचा दूसरे डाक्टर बंगाली और तीसरा अनुवर जलालपुरी अगर यह तीन चीजे हैं तो जलालपु परफ़तम करूंगा उनका एक शेर है आप दिल्ली को योँही लूटा करें ब्दनाम तो नादिर्शाही होगा है इस एक शेर पर प्रख्यात अलोचक डाक्टर नामवर्ण सिंग की दो घंटे की कमेंट्री ती अब सोच कर देखिए आप दिल्ली को यही लूटा करें बद बदनाम तो नादिर्शाह ही होगा लूटने की परंपरा जारी रहेगी बदनाम नादिर्शाह ही होगा एक और उनका शेर है कौन सी बस्ती में यारत तूने मुझे पैदा कर दिया यहां दुस्मनी पर आमादा है सब और खफा कोई दे उनका दर्शन देखिए वो गीता पर करते हैं वो दर्शन पर बात करते हैं सामाजिक विरुताओं पर बात करते हैं सामाजिक विड़मनाओं की चर्चा करते हैं सामाजिक विड़मनाओं पर उनका उनके शेर हैं उन्हीं लोगों से हंगामे बहुत हैं जिनके हाथों में पैसे बहुत हैं जो अपनी खुस करता हूं और आप सभी को बहुत बहुत आभारवत करता हूं जो इस वेविनार के माध्यम से इस कारक्रे मुझुड़े धन्यवाद जैहिन जैवारत तयudent करने जुरता है जफसे नहीं जोड़ है झाल तो इस नहीं है chop Republic टहींते हैं मैंवर्ण मैं ऐस मैंट मैं एड जनेक मुझाथ यह यह दोर्जों के जया क्या जह धीक है करिये जी करिये अब बहुत बहुत शुक्रिया अब बहुत बहुत शुक्रिया उस्ताद मुटरम डाटर इस्पी सिंग साहब अब बगए किसी तमहीद के कि एडियम सहब कड़ें अपनी वीडियो आन कर लें सुरौनी राना सहब डाटर कलीम कैसर सहब अपनी वीडियो आन कर लें आन कर साहब जी सुरौनी जी एडियम सहब एडियम सहब अगर मेरी आवास पहुच रही है वो हमारे मुशार्य के इस प्रोग्राम के कन्वीनर भी है अगर उन तक मेरी आवास पहुच रही है तो अपने विशारों को अरमर सहाब की शक्सियत पर रखें वो माइक पर आएं फिर इसके बाद मुशार्य का आगास किया जाए माइक डाटर कलीम कैसर सहाब की हवाले होगा आप होंगे और नाजीरोंगे मुहतरम एडियम संतोस कुमार सिंग साहब पी सीएस एडियम एडिमिस्टेशन और योद्धिया वो माइक पर अपने विशारों को रखें यह हैं यह हैं सुटिया हलो अफन वाप सुन पा रहा है मुझे कोई शामें बताएं कि भी सुन पा रहे हैं जी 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 सर आज के इस प्रोग्राम में मैं सभी नामचीन शायर शायरा और चुनने वाले सभी फ्रोताओं को सभी हजरात का इकतबाल करता हूं उनका स्वागत करता हूं जैसा कि हमारे बादी शाहत कुझे अच्छी तरह से दिख रहे हैं मैं दो तीज थोड़ी सी बात करना चाहूंगा मैं उसमें एस्टीम का जलालपुर पिछले दोजार अठारा में हरवरी नीश तक मैंने पहले देखा उसके पहले में केमल जलालपुर का नाम अनुवर जलालपुरी शाहत के नाम से जानता था जब मैं वहां रहा और वहां के लोगों से तालकात हुए हमने कापी कुछ उसमें देखा पढ़ा सुना और पहली मर्दबा 26 जन्वरी उन्नीश में हफन फईत फाहब ने पहली बार प्रोग्राम रखा तब वो प्रोग्राम हंड़ी थी और वहां बाजार है उसी में दुकानों के बीच में जो गैलरी थी उसी में हुआ अच्छा प्रोग्राम था मैंने उपर वाले से तभी दुआ की थी कि ये प्रोग्राम इस आशियाने से साम्या में ने जाए और पिछले साल जून में वो बहुत बुलंद कारिकरम हुआ वहां कालेज में मैंने उसमें शिर्कत की और हफन सहीद साहब बाकी लोगों की दुआ से मैं उसमें कन्विनर रहा हम लोगों ने उसमें काफी मेनत की और बहुत ही बढ़िहा प्रोग्राम हुआ कि आज के जो वर्तमान में जो चल रहा है उसमें उस तरह से हम लोग नहीं दर सकते हैं फैर जो उपर वाने में बक्षा है जो माध्यम बनाया है हम लोग आज उसके तरीके पे जुड़ रहे हैं यह बहुत अच्छी बात है आगे और भी अच्छे प्रोग्राम इसमें कि आज चवहत्रमा जो मनाया जा रहा है जलावपुरी शाहत का मैं इसके लिए हफन फहीत फार को सभी उससे जुड़े लोगों को चान मिया को शबको बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं कि मुझे इस लाइक समझा कि मैं ऐसे प्रोग्राम का कन्वीनर जैसे पहले था व मुझे शाहिरी का शॉक नहीं है लेकिन मुझे कद्र बहुत है शॉक सुनते सुनते हो गया और जलालपुर में रहने से खाश कर बहुत ज़्यादा हो गया अनुवर जलालपुरी शाहत का जो हमको साहित अफन साहित साहब ने और या जब मुझे टाइम मिलता है इतनी ब्यस्त नों कर दें अभी मैं में मुट करके बाहर गया था एक प्यम का मामला था मैं दस्कत करके आया हूं तो यह चलता रहेगा अभी-कभी मैं बीच में उठना भी पड़ सकता है मुझे इसके लिए मुझे पहले से मौफ कर दें लेकि अभी उस प्रोग्राम में थे मैं सुनते-सुनते उनके बारे में जाना लेकिन जब पढ़ा तब और भी गहराई से जाना मुझे इसमें इंट्रेस्ट उत्पन हुआ और मैंने भी अभी हाल ही में बहुत जन्दबाजी में अपने गाउंपर प्रोग्राम कराया था और कई शायर डाक्टर उर्फिशाथ फैजाबाद के कई लोग अचानक में में लग कम फार टाइम पर प्रोग्राम था उसमें भी मैंने गलाल पुरिशाथ को याद किया और मैं उससे इतना प्रभावित हूं जिए तो अब भी तेरी आती है याद तो अब भी तेरी आती है तुमार और भी ज्यादा है कारवां हम तरह बढ़ाएंगे मेरे अनुमर्श मेरा वादा है इसी के साथ मैं अपनी बारी को विराम देता हूं और मैं चाहूंगा कि ये प्रोग्राम सुरू किया जाए बहुत से शुरूता जो चुके हैंगे जन्नवाद शुक्रिया खैठी बहुत बहुत शुक्रिया आपने कामोदें बहुत ही अच्छी बुच्टगों की है आप नहों तो ये प्रोग्राम करना हमारे लिए नमुम्किन ही है आपका साया लाइसे बरकार रखे ताकि हम अपने प्रोग्राम करते रहें अब बगर किसी तमहीद के मैं फला सुल्तान पूरी को आवास दे रहा ह साथी छैब हम आपना कालाम प्रेश करें उसके बाद के फेर प्रोग्राम हुआदा सी आजाय बाक्ताव ū्ला सुल्तान पुरी को दावा को नधा है अब अप, अपना अडियो कर लें महतरमा अधिकुमारा स्लाम आदापस और आप लोगों के दीश में आई बहुत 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 शुत्रिया आवाज आ नहीं है? हमारी आवाज मिल रही आप लोगों को? इस अधिक को? जी आवाज आ रहे हैं याप पढ़ें? जलाने बाला माउल पत की चरी रहा जलाने बाला इश्ड की रहा में हर गम को भुलाने बाला इश्ड की रहा में हर गम को भुलाने बाला आवार कोश रही है आप सभी तर? मुझे नहीं लग रहा है कि पहुँच रही है आवाज आवाज भी नहीं है यह आवाज पहुँच रही है कोई डिक्कत नहीं जी शुद्रिया शमा उल्पत की सरी राह जलाने फाला एक एक लम्हा मुझे दिल में बिचाने वाला मेरी है बात पे मेरी है बात पे बोह जान लचाने वाला मेरी है बात पे बोह जान लचाने वाला जाने वो कान से दुनिया में जाके छहे राहे जाने वो कान असी दुनिया में जाके छेहे रहे ये शीर बतौर-खास अनुमल दादा के लिए मैं नजरू करना चाहते हूं याज़ परमाया आप Danish जाने वो कान असी दुनिया में जाके छेहे रहे हम कुलपत का सबक रोज पढ़ाने वाला हम कुलपत का सबक रोज पढ़ाने वाला इश्क की राह में हर गम को बुलाने वाला शम्म उलपत की सरी राह जलाने वाला और ये शेर बतौरे खास मुलाजर परमाई आज भी उसे के टसाफर में निगाही गुम्हें आज भी उसे के टसाफर में निगाही गुम्हें जाने कब लाच के आएगा हुआने बाला कोई खतरा नहीं आजाओ तुम्हे मेरी कसम कोई खतरा नहीं आजाओ तुम्हे मेरी कसम मरने वाले से मरने वाले से बढ़ कर नहीं है बचाने वाला मरने वाले से बढ़ कर नहीं है बचाने वाला और यह शेर आखिर भी माजब होना है हमने जिसके लिए दिन रात दुआ मांगी है एफ लक लाच के आईगा वाने बाला एफ लक लाच के आईगा वाने बाला इश्क की राह में हर गम को बुलाने बाला शम्मा उल्पत के सरेरा जलाने बाला शम्मा उल्पत के सरेरा जलाने बाला शुक्रिया आप लोगा बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बहुत बहुत शुक्रिया मुहतरमा शुक्रिया डार्टर कलीम कैशर साहब मौतरम अगर आभ आवास पहुच रही है तो आप मायगान करने है और प्रोड़्राम उनके होाले कि उस प्रोड़्राम को आगे बढहाएं अज़र डार्टर कलीम कैशर साहब अपनी वीडियो आन करें मौतरम मौदरम डाड़र कलीम कैसर सहाब अगर आवास पहुच रही है तो माई पर आजाए कि इसे और कि इतना है कि उनका नेटर के साइब कुछ नेटर में परशानी है डाड़किन कैसर सहाब के वह हम से जोड़ नहीं पा रहे हैं अब यह हाँ भी प्रोग्राम में उनका बेस्बरी से इनतिजार हो रहा है अगर आवास पहुच रही हो आविद भाई भी जो शुक्रिया है बहुत बहुत शुक्रिया मौतरम आविस साहब बोपाल से यह गुफरान साहब सामने है मेरी आवाद बंद करो हलो जी मैं गुफरान एहमद हो रियात सौदी अरब से हूँ मैं सामाइन में हूँ मेरी आवादान करो मैं बहुत यह इतराम से बहुत यह इतराम और इज़त से आवाज दे रहा हूँ इस प्रोग्राम के सद्ध आली जनाब मौतरमुल मकाम से सलावदीन साहब से वह माइक पर आएं कलिम कैसर साहब किसी टेक्निकल प्राबलम से नहीं जूर पा रहे हैं अभी वो ठीक हो जाएगा अपने बाते हैं से सलावदीन साहब रखें बहुत बहुत शुक्रिया साथ जनाब डाकर साहब यह नहीं मालूम मौलाना अबद रह्मान साहब रह्मान साहब हम लोगों के साथ हैं या जा चुके हैं बहरा लगर में सुन रहे हैं मेरी अपनी प्रूंगी तब पहला आज है कि मैं इस तरीके से आप में पताश शरीक हो मैं देख रहा हूं सब को इसे बहुत सारे वो चेरे हैं जो मेरे करम फर्मा हैं बहुत सारे लोगों को ऐसा देखा कि वो आयो फिर चले गए अब चुकि मेरे को समझ में नहीं आ रहा है बहराल सबसे पहले तो मैं डाक्टर सहीज साहब और अपने भतीजे शेहर यार के लिए द्वाएं डाक्टर सहीज साहब का शुक्रिया और अदब शाला का बहुत ही में मुश्गूर हूँ बलकि यहां तक हो कि मैं यह इह सान मान रहा हूँ कि उन्होंने जनाब अनुमर भाई के सिलसले में जो आज इतना खुबसूरत प्रोग्राम का ही निकाद है तक्रीरें बहुत हो गई हैं अगर यह कोई मुशारा होता बाकाइदा मेरी मुराद यह है कि सामाई सामने बैठे होते तो कोई निकादा आ जाता अगर एक शब आप रख लीजिए लोगों के लोगों की तक्रीरों का और अगले जो शब हो वो हो मुशारे का तो कि जब मु अच्छी गुफटगो हो लेकि सामाई के लिए वो गिराही बज़रती हैं बहराल क्यों कि यह प्रोग्राम मनसूब था है हमारे अनुवर भाई से तो यह ज़रूरी था कि उनके सिलसले में भी कुछ गुफटगों जरूर को थे पिछले तक्रीबान 55 साइंटिस बरसों से ह रही और आखरी आयाम तक और सिलसला इस तरह के से वो मजबूत से मजबूत कर रुटा चला गया क्योंकि उनकी शिखकतों का इसमें बहुत बड़ा थाल रहा है और ये हमारे उनसे जिए निजबत थी ये कोई इस वज़े से नहीं थी कि मुशायरा और दुबई बिनकुल नहीं बलकि मेरे घर से उनकी बहुत पहले से वापस्तगी थी मेरे वाली साथ के सेसले में बहुत कुछ उन्होंने बताया जो जाहिर से बात है कि मैं यहां बुस्ताज स्थिक्र नहीं करना चाहूंगा क्या इन्फरादियत थी तक्रीर नहीं मुझा करना मकसद है मैं जो कुछ भी बयान कर रहा हूँ वो मेरी अपनी राय है क्या इन्फरादियत थी अन्वर भाई में और आज के इस वक्त जो मौजूदा नाजिम हज़रा थे अन्वर भाई जब माइक्रोपून पर आते थे और साथ आठ मिनट के जो उनके तक्रीर होती थी वो मेरी अपनी समझ से मुशारे पर बेपना वो गालिब होती थी और जो मजमा वहां बैठा होता था वो पूरी तरह अपने को तैयार कर लेता था कि हम को अबसु शुराए कराम को सुना और उस तक्रीर से उसके पहले जो खामिया होई होती थी जो यकिनी तोर पर अक्सर वो बेशतर जो वहां सामाई हजरात होते थे उन पर वो गिरा गुजरती थी तो उसको भी अपनी तक्रीर पे रफ़ा दपा कर दो थी इस वक्त जादा वक्त नहीं है मैं चाहूंगा भी नहीं लेकिन मैं यह जरूरी समझता हूँ कि दो एक बात हैं जरूर करूँ आप यह बतलाईए कि अनवर भाई के किस पहलो पर गुफ्तू की जाए उनके निजामत पर बहुत सारे लोगों ने गुफ्तू किया और बहुत सारे लोगों ने सुन सुन कर आज वो अच्छे नादिमों में उनका शुमार है लोग जाते हैं चाहिए यक जो कमिया होती है उसको बहराल भरना मुश्किल होता है अक्सर अनवर भाई ने दौरान गुफ्तू को मुझसे जिक्र किया जिसकी गालबन मैंने पिछले दिनों वो तस्वीर देखी हसन काजमी सहाब यहां पर बैठे हुए गालबन उन्होंने वोट डाली थी कि जो 83 में यहां पर मुशायरा हुआ था इसमें ग्यानी जैल सिंग आये थे अगर मुझको सही आदे डाक्टर मलिगजादा मन्जूर ने उस मुशायरे की निजामत अन्वा जराल पूरी से करवा कर तो काम लिक साथ किया था एक तो मलिगजादा मन्जूर साहब ने बाहसियत उस्ताद के जरूरी होता है कि अपने मौझकी में अपने शागिर्थ को आप किसी अच्छे मुकाम पर पहुँचाईए कि अच्छे उस्ताद के फराइज में हैं मेरे अपनी यजादी राए ताक्टर मुशादा मन्जूर एमसाब ने कितने बड़े मुशारी की निजामत उनको दी और जब वो निजामत कर रहे थे और मजरू सिल्टान पूरी साहब आए तो उन्हों ने आईस्टे से कान में य राजाक आए तो सिर्फ इतना जवाब हमारे अनुवर भाई के सलसले में मलिकजादा साहब ने दिया मजरू साहब को कि पढ़ा लिखा लड़का है और मुशारे के खिताम पर मजरू साहब को खड़े सिर्फ उस वजजय से हैं कि मैं अनुवर ज़राल को गले लगा दूब अब आप जो अंदादा लगाई है कि एक फित्री में क्या गुफ्त को इनके रही हो कि जाहिते बात में उसकी मुशारे में नहीं था लेकि उन्हें अपने गुफ्त को से लोगों को मतासिर किया और असा पजा हजरात को भी मतासिर किया जब उन्होंने अपनी कलम उठाई तो फॉलफायर राशिदीन ही नहीं गीता पर पर जो कुछ उन्होंने काम कर दिया हम और आप ही नहीं फक्र करेंगे बिल्कि आने वाली नसलें भी फक्र करेंगे कि अन्वर जलाल पूरी हमारा तरुस्तिक पद्मश्री का इनान दिया गया यकिन यह तो अपर बड़े अजास की बात है लेकिन मैं तो अक्सर और बेश्टर यह कहता हूं अपनी गुफ्तगों में जि अन्वर जलाल पूरी को पद्मश्री कहूं या मैं यह कहूं कि अन्वर जलाल पूरी ने अपने नाम के आगे पद्मश्री लगा कर पद्मश्री को भी बड़ा किया है आप विराथर सोचिए कि जिन मौदूब पर लोग सोच नहीं सकते थे उसको उसने एक किताब की शकल देखुए मैं आज सोच कर आया था यकिनी तोर पर अनुवर भाई के सिलसले में तुम करता लेकिन वक्त जाज़त नहीं दे रहा है सरकारी ओधे भी उनको मिलें चेर्मेन भी हुए जो राजमंत्री का कुछ दर्जा होता है मैं यह चाहता था कि मैं तब दे लिए उनके अंदर कुछ पाऊंगा मिलू तो मालूम हो कि लेकिन मैं क्या जितने भी लोग उनसे मिलते जुलते रहे वो आज भी यह पहते हैं एक लम्हे के लिए वो इनसान नहीं बढ़ रहे उसके मिलने मिलाने में उटने बैटने में या वो जिसकी मदद कर सकता था हमेशा आगया एक दो बातें सिर्फ और बताऊंगा आज तक अनवर जिलाल पूरी ने बड़े बड़ी बेतर कल्व ही मुझसे थी मुझे यह नहीं मालूम कि इस वक्त सुन रहे हैं या इसको देख रहे हैं हमारे और तमाम लोग जानते थे कि हम लोग साथ में बैठते थे मुनवराना साहब अगर इसको देख रहे हैं तो बरस बड़े अनवर भाई थे लेकिन ये उनका बड़क्पन था कि इन लोगों ने ये मौका मुझे दिया कि मुझको बहुत बेतर कल्व बनाया तो हम लोग बड़े आसे मजा का अपस में करते थे बहुत सारी गुर्तबू होती रहती थी आज तक अनवर जलाल पूरी तो कहते हैं बहुत अच्छा है मैं उस पर कहता है कि साथ फला जगा के कैसिट मैंने देखिए उसने मतासिद नहीं किया तो वो मुझसे सवाल करते थे कि आप एक मुझे मुझे मौका दिया और मैं माफिच चाहता हूँ जो भी लोग सुनने वाले हैं मुझे नहीं मालम कि कितने लोग हैं कि अगर उन लोगो को कोई तकलीफ हुई हो इस वज़े से कि बहुत ताफिर से अब सर्वेशन अस्थाना देसा अदमी यहां पर बैठा हुआ मैं देख रहा हूं कि इनके आने के पाद तो शोशराबा शुरू हो जाता है अब शोशरा मेरी दौाएं भी है नेफ को आइशाद भी है और एक इसमें से वह थोड़ा सा डाक्टर साही साहब के पता नहीं क्या मजबूरी थी कि यह होना चाहिए था कि जब मुशारा शुरू होता तो इसके बाद ही फलक सुल्तान पूरी को भी पढ़ातें लेकिन बहराद यह आप को ऐसा किया कि आप इनको फुद पढ़ा दिया वन्ना नाजमी मुशारास को पढ़ातें सद्र की एक और जिम्मेदारी होती है कि पहले मिसरे से लेकर और मक्दित तक वो बैठा रहे हैं और हर मिसरे के तारीब करें मैं यह कोशिश जरूर करूंगा कि मैं जरूर बैठा र सकते से सुनने के लिए तो जरूर मैं आपके साथ हूं मेरे निक फाहिशात में फिर एक बार आपकी तन्जीम का बेपना मश्कूर और ममनून हूं कि आपने मुझे मुझे यह मौका दिया कि अपने लोगों के दर्मियान बैठ कर एक अपने और बहुती अजीज के स्लसले म आज की जो यह शांदार शाम है उस्तुमर शरीकों से का शुक्रिया बहुत आपको ठीक है ठीक है मैं फॉर्द एक अभी कि अपने अपनी टेक्निकल प्राबलम की वज़े से नहीं जूड़ पा रहे हैं और मेरे सामने कुछ शोरा के चेहरे भी नहीं आ रहे हैं मैंने बहुत ही मजबूरी में फलक को आवाजी थे हैं वो खुद डाटर कलीम कैसर सहाब ही पूरा डील करते अब मेरे पाद दो ही तीन शेहरे सामने नजार आ रहे हैं मैं किसको आवाज दू कलीम कैसर सहाब कोई प्राब्स जूड़ नहीं पा रहे हैं हमारे शहरियार भा करता हूं कि वो माइक पर आएं और नाजरीन को अपनी खुशूरत गजलों से माईजूस करता हैं जी सर अब आप माइक जो है सर्वेश अस्ताना साब को डेडी जिए वो पूरे मुशारे की निजामत फरमाएं और बेटीन मुशारा हो जाएं और बिलकूल मैं आपकी बात की कज़ करता हूं सर वो सर बार बार कनेट हम है कि हम जूड जाएं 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 आपको आपकी करूंगा सुनिये क्या मैं बोल सकता हूं जी बताएं सर मैं सर्वेश अस्ताना हूं आप सब करता हूं लेकिन मैं चूंकि सबको बहुत अच्छे तरीका से जानता पैचानता नहीं हूं तो मैं बहुत ही खराब किसम की निजामत कर सकता हूं इस लिए मुझे माफ कर दीजिए मुझसे कविता पड़वा लीजेगा जाएगा सर्वेश जाएगा अनवर भाई का प्रोग्राम है खुब्सूरत बनाना है तो आप मैं बहुत कम से जानता पाउंगा जिनसे परिचित यहां देकि सब अनवर भाई से मुहबत करने वाले लोग मौजूद हैं जहां जहां आपको गुंडाइश लगें वहां भूमना बनाईए अजबाइस से नाम पुगा लिए गाँए मुझे थोड़ी सी इजाज़त यूचे कि मेरी जो माजलत के साथ अगर मुतरम सदर साहब की इजाज़त हो तो माजलत की साथ बगर हमसे हमसे आइड हो जाएंगे आप रहबर्त बदलते रहते कारमा चलिए बेशा एक्षुलिए मैंने आफात तो शेहियाल साहब को दे दिये थी मैं शायतों शेयर सहाद माईग पी आ जाए उसके बदाब सरवेश तास्थाना आप हजरादोंको जैसे एडिजिस्ट होंगे सरवेश तास्थाना उसको आडिजिस्ट कर लेंगे मुतलम शेहियार सामाईग पर प्रोड़ाम को आगे बनाए नाजरीन आदाब मैं शहरियार जलालपूरी अदब शाला अनुमर जलालपूरी के तमाम अराकीन और डाक्टर हसन साहब का तहदिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मेरे वालिदे मरहूम पदमश्री अनुमर जलालपूरी सहब की याद में एतना अच्छा प्रोग्राम मुनकित किया इस प्रोग्राम के कन्मिनर और एडियम मुहतरम संतोस गुमार सहब का भी मैं शुक्रिया अदा करना अपना पर समझता हूँ जिन्होंने अपना प्रोग्राम के लिए दिया मेरे लिए बहुत ही मुहतरम और आज के प्रोग्राम के साहिब सदर मुहतरम से सलाहुदीन साहब का इस्टवाल करना बहुत जरूरी है और उनका शुक्रिया अदा करना कि उन्होंने आज के प्रोग्राम की सदारत प्रोग्राम के हम लोगों की इज़त अफ़ाई की आज के नाजिम और बैनुल अक्वामी शुहरत याफ्ता शायर डाक्टर मुहतरम कलीम फैसर साहब जो मेरे लिए चचा और वालिक के पिरदार में मेरी जिन्दगी में शामिल है मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ तमाम शुरा एकराम, शवीना अप्पी, हसन चचा, अस्थाना साहब, मुहम्मद अली साहब और दीगर तमाम हजरात का मैं शुक्रिया आदा करता हूँ और इस तक पाल भी करता हूँ मैं शंद मुतफर्रिक अशार के साथ, जो मैंने अपने वालिद के सिल्सले में कहे थे, अपने कलाम आजाज करता हूँ कि मेरी खुशिया मेरे गम को बासानी समझता था जी आवाज आ रही है डाउसाब हाँ आवाज आ रही है, आवाज आ रही है मेरी खुशिया मेरे गम को बासानी समझता था मेरा बाबा मुझे तो यूसफे सानी समझता था यादों का तेरी खत्म ये मेला ना हुआ था पहले मैं कभी इतना अकेला ना हुआ था पहले मैं कभी इतना अखेला नहुआ था और उनके आगे तो शहनशाह भिखारी निकले जो कलंदर हैं सिकंदर पे भी भारी निकले और मेरे अब्बू के जनाजे का अजब मनजर था जैसे दुनिया ए महबत का पुझाई थे जैसे दुनिया ए महबत का पुझाई थे और ये जिनको देख रहे हो ये मेरे अब्बू थे जिनको देख रहे हो ये मेरे अब्बू थे गजल के लफज इन्हें देख मुस्कुराते थे थगरात ये चंद मुतफरिक अशार थे जो मैंने अपने वालिदे मुहतरम के लिए कहे थे और अब एक गजल जो मैंने इनके इंतिसाल के बाद पहली बार कही थी वो भी हाजिर करता हूं जिसमें मेरे जज़बात भी शामिल हैं कि हम शहरे महबत के उजालों में मिलेंगे यानी की तेरे चाहने वालों में मिलेंगे और हिजरत का तसओर ही नहीं जहन में अपने मिलना हमें होगा तो खयालों में मिलेंगे और ये बात समझने में मुझे लग गए बरसों ये बात समझने में मुझे लग गए बरसों मन्जिल के पते पाउं के चालों में मिलेंगे और पन सीखना चाहो तो बुजर्गों में भी बैठो जो लोग अदब के हैं रिसालों में मिलेंगे जो लोग अदब के हैं रिसालों में मिलेंगे और ये सदर साहब की नजर है कि वो लोग बड़े लोग हैं मिलते हैं जो जुखकर वो लोग बड़े लोग हैं मिलते हैं जो जुखकर कल तुम को यही लोग मिसालों में मिलेंगे हम शहर-े मुखबत के उजाले में मिडेंगे, यानि की तेरे चाहने वाडों में मिडेंगे. बहुत-बहुत सुक्रिया हज़रात, मैं अपने जजबात के अतनी हीतार जिमान करना चाहropolis हुए. डाव्टर साब. बहुत-बहुति शुक्रिया शेहा हुआ है. कालीम कैसर साब के लिए बहुत की परिशानी है कि वह नहीं जूर पा रहे हैं अब पूरी कोशिश में हूँ है आठ बजी तो कोशिश कर रहे हैं कुछ निकल प्राबलम उनके लिए है मैं माय कब जो है सर्वेस अस्थाना जी के हवाले कर रहा हूं वो प्रोगाम को आगे और अन्वर जलाल पूरी साब को अपने फिराज अकीदत पेश करता हूं शर्दांजली अर्पित करता हूं मेरे उनसे अच्छे संबंद रहे हैं ये तो दुनिया जानती है क्योंकि उनकी पहली जो किताब इंदी में थी उसकी भूमिका मैंने लिकी थी और जो गीता उन्ह पुले शायर के रूप में मैं जिस्पा मंत्रित करना चाहता हूं उसके बार में बताओ पुलिस का अफसर है और देखे मुस्कुराएं ये कहा जाता है बड़े लोगोंने कहा है कि अगर किसी के भीतर शायरी और कविता आ जाती है तो वो कुछ भी हो सकता है भरस्टाचार तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि जितने पुलिस वाले हैं हिंदोस्तान में सब को शायर बना दिया जाए या कभी बना दिया जाए तो उसकी कोशिशें हमारी शुरू हो गई हैं दो चार लोग बन चुके हैं उनमें से एक बड़े नुमाइंदे हमारे हैं मौमद अली साहिल साथ हमारे दोस्त हैं लक्नव के हैं मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूं कि वह आए और अपना कलाम पेश करें और आगे बढ़ें हम इस को शायरे की के सफर को लेकर कि श्री मौमद अली साहिल साथ उनका माई कान कर दिया जाए कि मौमद अली साहिल साथ कि अभी आपकी आवाज आनी शुरू नहीं हुई है अभी मेरे उपर ही सब कुछ केंदरी चल रहा है कि मौमद अली साहिल साहब की आवाज मुझे नहीं सुना ही पड़ रही लेकिन उन्होंने बोलना शुरू कर दिया जो तक्नीकी देख रहे हो कर पर मौममद अली साहिल साहाब पर एंगरी ले जाए है यहां आ रही है स्वागाद तरफ पर आ जी सब्से पहले तुम्हें अध़ शाला इसने भी अराकिन है उनको उनको शुक्रिया भी आदा करता हूं और उनको परक्त प्रप्ष करता हूं पुलिस कमिश्य नहीं जी आ गए डॉक्टर हसन साही साथ मुझे देख रहे हैं आपने मुझे बताया तो मैंने यह बहुत पहले से इननों ने कह रखा था तो ये इतिफाख है कि ये लिघ्ट का मेरी आवाज आ रही है जी जी नोड़ सुख्र्या करिमभाई करीम जाख्या आप आगए हैं बहुत सुख्र्या कर्ग्राम आप इसाब से भी थिए गता है आप मुझे सुन पा रहे हैं जी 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 की बात है आप सब लोग मुझे सुन पा रहे हैं जी सब्सक्राइब आप अपना माइक बंद कर दीजिए जी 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 मैं कंटिन्यू करता हूं सदर मौतरों की इजाद से कि आज सबसे पहले तुम्हें आप सभी लोगों को मुझारगबाद इसके लिए कि आपने इतना खुप्सूरत प्रोग्राम कंड़क्ट किया वेबिनार के ह पुरिय दुनिया तो आज सबसे पहले तो हम लोगों की जम्मीदारी बनती है कि हम सब इस बबाद के लिए दुआ करें तो आज सदर मौतरों की इजाद से मैं अपनी बात शुरू करता हूँ और ये COVID-19 के हवाले से ये एक शेर पेश करता हूँ कि बढ़ाओ होसला औरों का, खुद रहो महफूज, बढ़ाओ होसला औरों का, खुद रहो महफूज, जो बक्त आया है, उसको गुजर भी जाना है. बढ़ाओ होसला औरों का, खुद रहो महफूज, जो वक्त आया है, उसको गुजर भी जाना है, बहुत बहुत शुक्रिया, और इसके बगर किसी तमीद के सीधे सीधे, लेकिन इसी के साथ साथ मैं A.D.M. साथ का शुक्र गुजर हूँ, और चांद भाई हमारे पुराने दोस्तों में से हैं, चांद भाई का शुक्रिया, से सलाहुदिन साथ आज सदारत परमा रहा हैं, यह हमारी खुश नसीभी, डॉक्टर कलीम केसर साथ आ गया है, यह और अच्छा लगा कि थोड़ी देर के लिए ऐसा वक्पा आया कि लगा कि कहीं शायद करेक्टिविटी नव पाए, लेकिन खुशी की बात है कि वो हमारे साथ हैं, उनकी निजामत में में हाजर हूँ, मैं अपना कलाम पेश कर रहा हूँ, गजल का मतला मुलाइदा फरमा है, स सिदे सिदे कि वो जिसकी जात पर, मतला नज़ कर रहा हूँ, समात परमाएद कि वो जिसकी जात पर सबको यकी है, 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 वो जिसकी जात प उसकी नदे क्यों ये जमाना, जो मुखलिस है, सदाकत का आवी है। मैं समझता हूँ कि मतला हम्द का हो गया और इसमें जो है शेर नाते पाप का है शाहों की जमी है, तो ये शेर बतौर खास मैं अपने जो सदर साहब हैं उनकी नजर कर रहा हूँ कि समात पर्माए कि पर इसमें क्यों नहूं आखिर यहां पर कलेंदर और शाहों की जमी है, सलावदीन भाई देखें कि यही मेराज है दीवांगी की, यही मेराज है तो थोड़ा सा लग रहा है लेकिन कोई बाद भी मुझे लग रहा है कि मेरी आवाज पहुंच रही हो शाहिद आप लोग सब लोग मुझे सुन रहे हैं तो इस उम्मीद और यकीन के साथ मैं अपना कलाम देश कर रहा हूं यही मेराज है दीबानगी की तेरी हर बात पर बुझको यकी है और शेर बतौर खास के ये माके पाओं है पलकों से चुमो तुम्हें मालूम है जन्नत यही है शुक्रिया आदा ये माके पाओं है पलकों से चुमो तुम्हें मालूम है जन्नत यही है तुम्हें मालूम है, जननत यही है और शेर यह भी कि मेरे आशू बहू भी जानते हैं, मेरे आशू बहू भी जानते हैं, मेरी गमखार मेरी आस्ति हैं। मेरे आशू बहू भी जानते हैं, मेरी गमखार मेरी आस्ति हैं, मकतावी की वो क्या समझेगा दरिया की रवानी। जो साहिल तक कभी पहुचा नहीं है, गजल के बाद मैं सोच रहा हूं कि एक गजल क्या मतला और तो तिन शेर और आपकी महबतों के हवाले कर दूँ। मुझे याद आ रहा है कि मुझे खुशी इस बात किये कि मौतरम अनबर साहब के साथ मेरा आखरी मशायरा था, 26 दिसम्मर को विस्वा का मुशायरा था, और मैं वहाँ पर था, और सबसे खास बात जो लोगों नहीं कही वो तो अपनी जगए लिकिन एक बात मैं जरूर कहन चाहूंगा, कमाम से मुशायरे होते हैं, नाजम में मुशायरा का रोल बहुत एहम होता है, लेकिन साथ जो खुसूसियत उनके अंदर थी, अपने से छोटों के साथ जो उनकी शवकते थी, छोटे को कितना बड़ा शायर बना के पेश कर देते थे, ये हुनत, महुतरम उनकी जिन्दगी के बहुत से बाव भी बाकी थे, लेकिन शायर अल्ला की जो रजा, तो मैं एक गजल के मतला और दो ती शेर, दो चार शेर पढ़ दूँ, और जो विस्वा में बड़ा, मुझे नहीं मालूम था कि मेरा गजल का ये मतला उनकी जिन्दगी के बहुत करीब से गुजरेगा, अब रभी देखें कि वो मतला मुलाइदा फर्माएं, समात फर्माओ। जाना था कि आदिस्ता तो बसिक बहाना था, रुख को जिस्म छोड जाना था बहुत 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 नवादिसा क्राइज आए सख्टाक & यव-दि ऐस मुचे सुनरे हैं। सुनरे हैं। यव अंलब लुगा utter और मुझे भड़ा अपसॉस होना.. कि ये मतला उनकी जिन्दगी की इतने करीब से गुजरा तो उसके चार-पांच दिन बाद वो हादसा हुआ और मैं क्या गाओं साथ हादसा तो बसक बहाना था रूह को जिस्म छोड़ी जाना था रूह को जिस्म छोड़ी जाना था और ये शेर मुलेदा रहेंगे तो समात परमाएं बे असर सब दवाएं होती रही बे शर सब दवाएं होती रही जख्मतं बख्त भी कुराना था जख्मतं बख्त भी कुराना था जख्मतं बख्त भी कुराना था और ये शेर भी समात परमाएं कैसे कहता मैं अलविदा उसको कैसे कहता मैं अलविदा उसको कैसे कहता मैं अलविदा उसको उसके दिल में मेरा ठीकाना था कैसे कहता मैं अलविदा उसको कैसे कहता मैं अलविदा उसको उसके दिल में मेरा ठीकाना था शबीना आपा मुझे सुन रही है मैं समस्ता हूँ मुझे दौाइं मिल रही है आप तमामी अज़रात की उसके दिल में मेरा ठीकाना था ये शेर भी कत्रा कत्रा था गम समंदर में कत्रा कत्रा था गम समंदर में सीपियों में उसे सजाना था सीपियों में उसे सजाना था और शेर बतुर खास समद परमाएं वो न समझा उसूल की खुषबो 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 उसका अंदाज ताजराना था अधराद बहुत महबत से आप सुन रहा है तो मकतवी आपकी महबतों के हवाले और आपकी जहमतें तमाम क्यों आता मैं वक्त पर साहे क्यों आता मैं वक्त पर साहे क्यों आता मैं वक्त पर साहे मेरी खिसमत मैं आवदाना था क्यों आता मैं वक्त पर साहे मेरी खिसमत मैं आवदाना था हादिसा तो बसिक भाहाना था रूह को जिस्म छोड़ जाना था बहुत दों शुक्रिया बहुत दों शुक्रिया तमामी उप्राइब का वावाव बहुत अच्छे शुक्रिया करीम कैसा ताप अन्लाइन हो गए हैं जार साथ आपनी आडियो आन कर लेजिए जार साथ आपनी आडियो आन कर लें हसन साथ भाई कर रहे हैं उन्हीं को आडियो बंदे है जी जी हाँ जी हाँ जी हाँ आवाज आई शुक्रिया शुक्रिया बहुत मुआरक बाद दूंगा अजब शाला और वेलपेर सोसाइटी जलालपूर जो नहीं जान पाती हैं इसने एक अधी अधीम शफियत और पूरी उर्दु दुनिया वजिनकी शिनाक्त है जिनका नाम में काफी है जिन्होंने जलालपूर के लिए बहुत कुछ किया जलालपूर इनके नाम से रहा जना सदारा तेक बावकार शक्सियत मुथरम सेथ सलाहुदीन साफ जो अर्दु जबान वदब के लिए मुझे ज़िए 30-35 साल से बाहरून मुलक ऐसी तकरीब परपा करते हैं और अपने दमखंबर करते हैं अपने अबाब की खुशी के लिए करते हैं और अर्दु जबान और ह सदारत कर रहे हैं हजरात ये अच्छा मौका है कि एक साफ सुत्रे और सहितमंद रिवायत जो अदब शाला ने डाली है किसी बाहने हम उन्हें याद कर ले रहे हैं हाला दूसरी खिसम के अच्छी नहीं है वरना हम लोग इसे कहीं मिर्दा कालिप पालिज में याराव नही मैं इस वक्त चाहूंगा डक्टर हरी प्रकास जी जो अनवर्चा आपकी सरपरस्ती में इन्हों ने पुर्टु जबानों दप्त के लिए बहुत उच्छिया उन्हों ने डॉक्ट्रेट किया और शायरी भी बहुत अच्छी करते हैं कि बहुत तुर्ट लहजे के शायर हैं मैं जनाबे अरी परकाश जीगर मेरी आवाज सुन रहे हो तो तश्रीव प्लाएं पर अपना कलाम पेश्वत कि अरी परकाश शारी फैजाबादी मेरी आवाज जाएं जाहें रख उनी को उपर उनी को पर पर उसे के निसे निए वह सब उपर है उज्ट हैं यह जी आपि अपनी माई कांगे जिए रेए प्रकाश जी वहां से मोबाईल से आně, माइक आन करें अब एकवाifornis के प्रेस करें माइक आएक, माइक आएगे माइक आन कर ने फिर आफ्कि आवाज आएगी हरी परकाज यह वाइक आब हो अपना माइक कान कर लें आब आफ, जी आवाज आ रही है लगा है शुक्रिया, मैं सबसे पहले आपको राजे अधिदत पेश करता हूँ और आज के प्रोग्राम में शामिल करने के लिए इस प्रोग्राम के कन्वीनर प्लतोष कुमार सिंग जी पीजिएस इम आयोधिया को और पैजान अश्रफ सहब और डाक्तर हसन साइद सहब जो आदब श पाउंडर हैं, मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज के इस तारीखी प्रोग्राम में इन्होंने मुझे भी मौका दिया, यह मेरी खुश्किस्मती है, कि सेयद सलाहुदीन सहब की सदारत और डाक्तर कलीम कैसर सहब की निजामत में मैं पढ़ रहा हूँ, अन्वर साहब से मेरी मुलाकात 16 अक्तूबर 1989 को तब हुई, जब नरेन देविंटर कालेज जलालपुर में मेरी पोस्टिंग हुई, वो वहाँ पर इंग्लिश के लेक्चरर थे, मेरा कॉमर्स में हुआ था, हम लोगों ने एक साथ 21 साल उस कालेज में काम किया, फिर वहीं पर मुझे शायरी का शौक हुआ, सिल्सिला शायरी का वहीं से शुरू हुआ 96 से, और जब मैंने शायरी शुरू की, उसके बाद उनसे कुर्बत मेरी बढ़ी, धीरे-धीरे मैंने उनहीं से शायरी सिखी, घजल सिखी, नात कहना सिखा, और उर्दू लिपी भी मैंने उनसे सिखी, और जब मैंने उर्दू लिखना पढ़ना सिख लिया, तो उनहीं की रहनुमाई में मैंने उर्दू में में किया, 2003 में और फिर उर्दू में पीएसडी भ है उनकी रहनुमाई उनकी दूआ है एक शेर जो मेरा उर्दू सीखने के बाद हुआ मैं उनको नजर करते हुए अपनी बास शुरू करता हूँ कि जब से उर्दू से महबत हो गई, जब से उर्दू से महबत हो गई, मेरी हिंदी खुबसूरत हो गई, ये शेर आज मेरी शिनाक्त है और इस शेर के लिए इस शेर को मेरी शिनाक्त बनाने में अनवर सहाब का बहुत बड़ा रोल है, मैं फिर से उन्हें सलाम करता हूँ, खिराजय अकीदत पेश करता हूँ, और एक गजल से अपनी बात आगे बढ़ाता हूँ, कि हस्ते हस्ते बेटी को रुखसत करे, हस्ते हस्ते बेटी को रुखसत करे, बाप इतनी किस तरह हिम्मत करे, जी ड़ाट सबूँ, हलो, जी आप पढ़ें, जी, हाँ, जी, मतला मुलाज़ा कराएं, जी, कि हस्ते हस्ते बेटी को रुखसत करे, हस्ते हस्ते बेटी को रुखसत करे, बाप इतनी किस तरह हिम्मत करे, कौन ऐसे आदमी के मू लगे, कौन ऐसे आदमी के मू लगे, जो जरा सी राई को परवत करे, और इस वक्त ये कोरोना काल चल रहा है, पुरी दुनिया, परेशान है इस से, लेकिन कहीं न कहीं, ये इनसान ने जो पुदरत पर बेरहमी की, ये उसका भी एक नतीजा है, तो एक शेर इस पर देखते हैं, य आदमी ने ही कहां बक्षा उसे, रहम उस पर किस लिए कुदरत करे, और जाहिलों से जीत सकता है वही, जाहिलों से जीत सकता है वही, जो उन्ही की भाशा में हुज़त करे, ये तरीका तो गलत है, जो बिके, ये तरीका तो गलत है, जो बिके, कोई और उसकी तैकीमत करे, और आखरी शेर के साथ मैं इजासत लूँगा, कि सब में ऐसा हुसला होता नहीं, सब में ऐसा हुसला होता नहीं, सच कहे और मौत का स्वागत करे, हस्ते हस्ते बेटी को रुकसत करे, बाप इतनी किस तरह हिम्मत करे, बहुत बहुत शुक्तिया, करें करेंबासाब हो जे घ्राग साभ माय कान की ही अखरी जे अवाजारी है आप यह जे जे जणाब हारी परकाष भरी ने बहुत अच्छे शेर सुना, फिर अन्दी और उंधू जबान को तरीब करने कान ताने उन्मत नहीं देखने और बर्पूर शर परसकी रही है और आ परिपी मकाला लिखा और आज वो डाक्टर हरी परकाश है तरह तरह हासन साइद उनके अच्छे शागिर्दों में रहें वेलकि बेटे की तरह रहें उची तरह हरी परकाश भी दहर के परन की तरह रहें तो इन सब की शमूलियत जो है पर दारत अली जो पर मारे जिसमें जमूरियत हिंद का वही का आलिम में शारह होता है उसके शिनाखत पूरी दुनिया में एक रोश्नी जो पहला रखती उन्होंने दफ्टी वो तमाम उवडूदा तब्का और हिंदी वाले सब उन्हें मौबत करते हैं और इसमें से बेशतर लोग उनके मुशार्व में चुके हैं आई एक बिल्कुल ताजा कारा आवाना आपके मुलकात करा रहा हूं एम कोटियावी राही साहब बहुत बड़े अदीब बहुत बड़े शायर बहुत बड़े अफसाना निगार गुजरे हैं उनके खांदान से उनकी पतीजी मुतर नुसरत अतीख साहवा हुआ हमारे बीच हैं नुसरत अतीख बुन्याली तोर पे वो टीचर हैं और लेकिन इस तरह के फल्चरा एलाइटिविटीज को वो जीना उन्होंने जिना शुरू किया शेर कहना उनके फितरत में शामिल है अच्छी आवाज और अच्छे अंताज म पढ़ने गजल पढ़ने का जो उनका उनर है वो सब लोगों वो मतास्थ से पिकटता है महतरमा नुसरत अतीख गोरगपूर से घजल की अक्ताजातार आवाज आप से मुखातिब होना चाहती है इस शार आप सभी नाजरीन को मेरा आदाव मैं नुसरत अतीख गोरगपूर से सबसे पहले मैं अदब शाला जलाल पूर का शुक्र अदा करना चाहूंगी कि उन्होंने मुझे मरूम अन्वर साहब के सिलसले में होने वाले आलमी मुशायरे जिसकी सदारत अर्दू शायरी की अर्दू शायरी को आलमी सता पर रुष्णास कराने वाले शिक्सित मुथरम सियस सलाउदीन साहब फर्मा रहे हैं इसमें मुझे शिर्कत की दावत दी इसके लिए मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया आदा करती हूँ साथी ये मेरी बतकिस्मती है कि अन्वर साथ की जिन्दगी में मैं मुशायरों में नहीं आ सकी वरना मुझे उनकी दौाओं का सहारा जरूर मिलता हूँ अब मैं साहिब सदर की इजादस से एक घजल का मतला और चंद शेर हादिर करना चाहूंगी तहत में उसके बाद में एक मुकमल घजल तरन्नम से पेश करूगी इजाज़त हो तो मेरी आवाज जा रही है आप तर हादी हादी जी आवाज आ ये मुतरमा अपना माई खास से आप छोड़ दे आवाज साफ आएगी आपकी जी ये शुक्रिया एक गजल के चंद शार तो समाद करें लागे मुकम जी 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 शाम को घर लोट के जी भर के पच्टाते रहे जी कल के चकर में हम अपने आज से जाते रहें शाम को घर लोट के जीवर के पच्चताते रहे कल के चक्कर में हम अपने आज से जाते रहे बात हो, बात हो जिन्देगी का और कोई पहलू नजर आया नहीं कुछ नया करने की धुन में खुद को दोहराते रहे कुछ नया करने की धुन में खुद को दोहराते रहे और एक शेर बतारे खास जो जहां जैसे था वो वैसे का वैसा ही रहा जो जहां जैसे था वो वैसे का वैसा ही रहा मेरे जैसे सैकडों आते रहे जाते रहे मेरे जैसे सैकडों आते रहे जाते रहे बहुत बहुत शुक्रिया एक शेयर समात करें ये मसीहा हैं नहीं ये सब के सब जर्राह हैं आप लोगों को अपने जख्म दिखिलाते रहे बहुत शुक्रिया अब मैं एक गजल तरन्नम से सुनाना चाहूंगे हम तुम्हे बद्वा नहीं देंगे हम तुम्हे बद्वा नहीं देंगे हम तुम्हे बद्वा नहीं देंगे इतनी लंबी सजा नहीं देंगे बहुत शुक्रिया इतनी लंबी सजा नहीं देंगे हम तुम्हे बद्वा नहीं देंगे गम को मेहसूस की गम को मेहसूस की जीए साहब गम को मेहसूस की जीए साहब गम को ऐसे मजा नहीं देंगे गम तो ऐसे मजा नहीं देंगे बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया एक शेर बतारे खास अपनी बद सूरती करो महसूस अपनी बद सूरती करो महसूस अपनी बद सूरती करो महसूस हम तुम्हे आईना नहीं देंगे हम तुम्हे आईना नहीं देंगे ये मरज ठीक ही नहीं होगा ये मरज ठीक ही नहीं होगा ये मरज ठीक ही नहीं होगा आप जब तक दवा नहीं देंगे आप जब तक दवा नहीं देंगे तुम को कर देंगे बस सुषे बेखदा क्यों मत दो कर देंगे बस सुषे की नहीं होगा cents Loch Nusa आप जब बस सुषे की नहीं होगा ये बस सुषे बस बस सुषे की की नहीं हम कोई फैसला नहीं देंगे हम कोई फैसला नहीं देंगे और गजल का आखरी शेर समात करें हम मुबलिग है इश्ग के नुसरत हम मुबलिग है इश्ग के नुसरत नफरतों को नफरतों को हवा नहीं देंगे हम तुम्हें बद्दुआ नहीं देंगे इतनी लंबी सजा नहीं देंगे बहुत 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 शुक्रिया बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब बहुत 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 छब्त अपकिलम्समारी यूत परमारा देनुडेंग जो जब बीश्ट के ज़न्जाल में आ जाते हैं और जा अफ्लाख से पाताल में आ जाते हैं गतने गम पाले है ढमने दुने हैं जितने गम तो मेरे गुम लोहाएं चैते हैं एक औरत से बेतर कोई नहीं जानता और वो बरतना वो जानती है और बरतने का सहलीखा भी सिखाती है मुतरमा नुसर तदीख साहब का क्लाम बहुत ही साथगी के साथ अच्छी नगमलगी और अच्छी अदाईगी के साथ आप समात करमा रहे थे अगर उन्होंने अपना कलाम नहीं पेश किया है तो मेरी खाहिश है कि वो एक मुझे खत्म करना है लेहाज हमें चाहता हूं कि सारे लोग पढ़ने अगर वो मिरी आवाज सुनने हो तो एक मुझे अच्छा इसरार साब ने एपनी स्पीश कर दिये इसरार बादी साहब हो गया है वो मुकार्विर थे वह हो गया अच्छा अब आए हजरात मैं मुतर्मा एक और हमारे बीच में जनाम मुतर्मा सलोनी राना साहिबा यहां से सलोनी राना साहिबा अच्छी सानी कल्चर की मुमेंदगी करती है अपनी शाहरी और अपनी कविता में तो मैं इस वह गुजारिश करूंगा गलब इससे पहले वो जलालपूर एक मुशारे में आ भी चुकी है लोगों ने देखा भी पसंद भी किया है तो मैं उन से गुज अश्कार सभी को पडाम आडाव सलाम और मेरे भाई डॉक्टर हसन सहाब यहां पर जिनों ने ये सारा मजमा अपोरी गहतिल जो उनों जमाई थे हैं बहुत-बहुत बधाई उनने उसके लिए देती हूँ और इसकी याद में हमारी बर्त किसमती आज हमारे साथ नहीं है ज जन दिवस के मुझे पर मुझे पर जलालपुर ने याद किया है इस अदब शाला अनर जलालपुरी फ़ादेशन ने याद किया है बहुत-बहुत शुक्र गजान हूँ बहुत बहुत आपकि आभार आप सभी हो और आज डॉक्टर करीम केसल सहाब की निजामत है मेरा स्व यहां पर है एक आएंटीडेट बाउंडेशन होगी तो मैं चाहती हूँ कि मैं सीज़े-सीज़े अपना कालाम पढ़नों और कम भुवी काओं के साथ सीज़े-सीज़े में पढ़नों कुछ आता है और एक मुकमल गजल में आप सबके विश्रतना चाहती हूँ जैसा कि एक परमपरा है सबसे पहले मैं अदब के अजिव शान नम अनवर जलालपुरी साहब पदंशी अनवर जलालपुरी साहब पाते में पदंशी को सम्मानीद है उनको सम्मानीद करके रख साब एक बार मुझे आप बस कंफं कर दीजा आवास बिलकुल तीर है ना मैं चाहती जी चार पंटियों से चार मिर्सरों से मैं उनको जो नहीं है आपके डिश्टाबिंस आ रही है माइक ठीक है मैं माइक का यूजी नहीं कर रही हूँ मैं नॉर्मल ही पड़ रही हूँ हूँ जी इसलिए कुछ प्रावलम मारी आवाज में अभी जी आप इनाप करें ठीक आवाज आ रही है जी जी तो से पहले बें चार मिस्रे उनी को समर्पित कती हूँ और चाहती हूँ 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 है मिर्स पास शुरू करें तो सुनी आपके डि़टी जाएगी दौनके महत बढ़ भी जाए गिरों नगे मेहत एक सुखनवर को यारते हैं शारी की पजा महत जाए आवनवर को याद करते हैं बहुत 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 शुक्रिया यहां से अपनी बास शुरू करती हूँ और एक कत्रा जिसके मझे हिंदी उडू इस हिंदी की कवी सम्मेरन की बेड़ी वो उर्दू अदब में अपनाया और बहुत प्यार बहुत मुहपत के साथ मुझे सुखा जाता है दोनों ही मंचों पर एक करा में अपनी पहचान का यहां से पढ़कर अपनी बास शुरू करना चाहती हूँ और उसके वाद एक कमल गर्ड़ मैं चाहती हूँ कि जो यह कौने एकता का हमारा जो आज यह कवी सम्मेरन मुशायरा इंटरनेशनल मुशायरा हूं लोगों ने जो आए जित क्या है अलमी मुशायरा एक उर्दू अदब अदब शाला के लिए मैं चार पंतियां यहां पर समस्तित करना चाहती हूँ डॉक् लिए ता कुराल सीखेंगे देख हर इंतहाल सीखेंगे जिसमें तह जीबसा हजाना है जित में नहीं बुलता ख़ाना है, हम वो उल्दू जबान सींगे, हम वो उल्दू जबान सींगे. बहुत बहुत शुक्रिया रॉप साब आप मुझे थोड़ा सा माहते चन्फरम करके रहे हैं कि मेरी आवा जाफता कुछी तरह पहुच रही है. जोटी हम दे दिया, जताते हैं, जोटी हम दे दिया, जताते हैं, लोग खुद को खुदा बताते हैं दो कदम पात चल नहीं सकते दो कदम पात चल नहीं सकते दूर के खुब जो दिखाते हैं दूर के खुब जो दिखाते हैं बहुत बहुत शुक्रीया आप सब लोग सुन रहे हैं बहुत अच्छा सुन रहे हैं और थांक यु डॉक्स थांक यु सो मच आप मैं बहुत बहुत आभार चाहाँ कि हमारे और मैज़र सहाब गन्वेनिस सहाब हमारे शंतोष कुमार सी सहाब बहुत ही विरस्ता मफिस्टर हैं अधब नवास हैं और सब को सुन रहे हैं आप और वादा भी क्या है तलावदीन सहाब को भी मौबद नमश्टर करती हूं और एक मुझा सब्सक्राइब आप लोग के वीच बढ़ना चाहती हूं सुनीगा और प्यार देगा किसमतों के थे सब पैसले तुझ से कोई गिला ही नहीं किसमतों के थे सब पैसले, तुझसे कोई गिला ही नहीं किसमतों के थे सब पैसले, तुझसे कोई गिला ही नहीं हाथ में की लकीरे बहुत तू लकीरों मेखा ही नहीं हाथ में की लकीरे बहुत तू लकीरों मेखा ही नहीं बहुत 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 शुपया अगला शियर के श्राथी सुने कितनी पूजा इबादत करूँ परियकी है मुझे दोस्तों कितनी पूजा इबादत करूँ परियकी है मुझे दोस्तों जो बना दे उसे बस मेरा ऐसी कोई दुआ ही नहीं और ये शेर तुनिएगा कभी कैसा नाम का है उस पर ये शेर कहा है आप सब कि दिले पहुंचे प्याने देगा उंगलियों पर तेरे नाम का जाप करती रही रात भर उंगलियों पर तेरे नाम का जाप करती रही रात भर उंगलिया जग मदाने लगी जुगनुओं को छुवा ही नगी और एक शेर और तुनिएगा जब से तुमसे जुदा हो गदा दुगनुओं आता महसूस करते है हम जब से तुमसे जुदा हो गए जितने घं जब अब कोई गम बचा ही नहीं अब कोई गम बचा ही नहीं और एक शेर खुब को नज़र करती हूँ लेकिन है आप सब्सक्राइब सुन्दीजा मैं कुजारन मुहाबत की हूँ मैं कुजारन मुहाबत की हूँ पर मुहाबत के काबिल कोई इस जमी पर मिला ही नहीं और एक शेर यूँ हुआ है सुनिएगा उसकी मासूमियत देखिये त्यार से है मेरे बेखबर मैंने चाहा उसे तूट कर मैंने चाहा उसे तूट कर और उसको पता ही नही मैंने चाहा उसे तूट कर और उसको पता ही नहीं और एक कजुर्व के हमाले से चेर कहती हूँ सुनिएगा सच कहूंतो मुहाबत का ये एक सजर्वाही का फीरहा सच कहूंतो मुहाबत का ये सच कहूंतम न ही पता ही रहा सच को हो तो मुझ झाए एक अद सच कहूंती रहा दिल लगाया था तुझ से कभी दिल लगाया था तुझसे कभी तुझे से अभी दिल लगाया था तुझे से अभी दिर की सीद से लगागी मेही और मत्य का ये शेर। अपनी गर्लों में लाकर सभी आज दुनिया के गम रख दिये है जो दिल में लोनी तेरे तुन ने वो तो सहा ही नहीं किसमतों के से सब पैसले तुन दे कोई लिया ही नहीं हात में थी लकीरे बहुत तुन लकीरों में था ही नहीं तुन लकीरों में था ही मेरी तुन लकीरों में था ही नहीं दुन दून लकीरों में था रख दून था आज लगा इस पास चाहता हूं कि जनाब रहसन सईथ साभ जो बहुत कोशिश करते हैं अधश्य वाज्य इस नहीं बहुत ही पुर्मा मेहरी शारी करते हैं अध़ जो उनके खरीब रहते हैं वह बहुत ही अध़कार शारी के तरफ उने ले जा रहे हैं मुझे अच्छा लग़ाए और इस करने कर जख़बा है अन्वर सहाब तो जो उनके खुर्बच की जो लगाओ था उसका समरा है कि आज हम ये मुझारा वालमी मुझारा इस महिंदी और उर्दू दोनों जबानों के जिस जबान और जिस तैजदी पे लिए अन्वर सहाब कुरे जिंदगी लड़ते रहे उसकी नमाहिंदगी वो अपने जरिया अब शाला के जरिये करा तो मैं भाई असन साहीद से ये गुदार कर रहा हूं मुधरम साहिल साब शहरियार भाई हमारे डियम साहब अगर आवास पहुश रही हो तो डार साब देखिएगा की रफता जख्म अपने दिल का मैंने इतना गहरा कर लिया वा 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 जख्म अपने दिल का मैंने इतना गहरा कर लिया रफता रफता सारे गम ने इस पे कबजा कर लिया तभ्तार रफ्तार सारे गम ने इस पे कबजा कर लिया बे करारी बढ़ गई जब हद से ज्यादा दा फतं υसे लफ्तार लंका्न कर के माई ने उस पे सजदा कर लिया लफज मा लिक कर के माई ने उस पे सजदा कर लिया वहीं से सदाव साब एक शेर और पेस कर रहा हूं डार साब देखिएगा कि मा की आगोश में बैठा तो ये महसूस हुआ मा की आगोश में बैठा तो ये महसूस हुआ रातें ऐसी की जन्नत का गुमा हो जैसे दिल को देती है सुकूं मा तेरी शीरी आवाज दिल को देती है सुकूं मा तेरी शीरी आवाज ऐसा लगता है मुझ्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द दर्द बेहद है मगर दिल तो है आराम के साथ जिस विलिए मैंने जहमत दी है कि दू तो सुरज था तू तो सुरज था जिया बाट रहा था सबको सादर साहब देखे हैं कि तू तो सूरज था जिया बाट रहा था सबको फिर भला शाम तेरी कैसे हुई शाम के साथ प्र भला शाम तेरी कैसे हुई शाम के साथ और दोशेर यहां से की तुम चाहते हो सारे अलाके मैं सौनब दॉ जरा सी तुम से सभाली नहीं गई डार साफ खुश्बू जरा सी तुम से सभाली नहीं गई फिर सारा चमन आपको कैसे मैं सौफ दूँ अपनी बातों को मुतसर करते हुए बस एक गजल के दो तीन शेर खाला को मदे नज़र रखते हुए कि हमारे सदर साथ देखिए गा सराउदीन साथ कि चैन गुलशन में कहा है तुझे मालूम नहीं चैन गुलशन में कहा है साइल साथ चैन गुलशन में कहा है तुझे मालूम नहीं एडियम साथ हमारे साथ देखिए गा कि चैन गुलसन में कहा है तुझे मालूम नहीं हर कली नौहा कुना है तुझे मालूम नहीं हिजर के वक्त जो आँखों से कहा था तुमने बात वो अभी नहा है तुझे मालूम नहीं जिस दो शेर के लिए मैंने आपको जहमत दी है वो मुलाज़ा फर्माए कि किस बुलंदी पे लिए तुझे को फिरा करता हूं शारिया भाई देखेगा कि किस बुलंदी पे लिए मौतरमा शबीना अदीब साहिबा सलोनी साहिबा तर्वेश अस्थाना जी नुसरत अतीग साहिबा हसन काजमी साहिब और हमारे डाक्टर कि किस बुलंदी पे लिए तुझे को फिरा करता हूं फिक्र ये मेरी जहां है तुझे मालूम नहीं तुझे मालूम नहीं आखरी शेर पे पूरी तबज्ज़ चाहता हूं कि साजे दिल रोको ना की होगी कियामत बर्पा हमारे साजे दिल रोको ना की होगी कियामत बर्पा रक्स में कोन कहा है तुझे मालूम नहीं रक्स में कोन कहा है तुझे मालूम नहीं बहुत बहुत शुक्रिया अलिम कैसे साथ बहुत शुक्रिया साथ बहुत अच्छे शेर सुनाएं तबीद खोश होती है कि जब हम से मनसूब लोग हमारे करीब लोग अच्छे शेर कहते हैं और लोग उसे परसंद कर रहे हैं तो दिल खुश होता है जलावतीन साथ की मौजूदी इस बात की दलील है और ये खास बात है सलावतीन साथ में संतोश भाई अगर सुन रहे हूं एडियम साथ तो बो सुने है और जलावती कैles कुछा को और हिंदुस्ताइन कन सेवानां के कुछर को पूरी तरह से फुरी आपलतब मेहार घरसाल सोवें से नाफिसकरे जन्व giggles कि sticks चैस्वार कि मौजूदी को स्लाम फेश करता हूं और शुक्रियादा करता हूं मैन आजभी शवरका का अब आईसे से लोग हैं जो इसी भी एक मुशारे में उनकी शिर्कत मुशारे की काम्याबी की जामिन हो जाया करती है शबीना है हमादी मौतर अथन भाई हैं अथन काजमी साथ सर्वेश भाई हैं और दीगर लोग को भी जूड़ेंगे मुझसे तो मैं पोशिश यह करूंगा कि एक ऐसी शक्सियत जिसने जिन्दगे भर मुस्कराहटे माटी हैं आज उनकी इस खिद्मा के सेवा के लिए उन्हें स्माइल मैं कहा जाता है लगनाओं में वह से उनका तालुक है मगर पूरी दुनिया में अपने कहकों बिखेरने के लिए वह पहचाने जाते हैं सर्वेश बनसूब है उसे जाफरा अंजार बना दे उसे अपना एक खास रंग दे भाई अधिये सरेवेश अस्ताना में जी बहुत-बहुत परणाम सबको बहुत इंतजार किया हमने आज बहुत दिन बाद इतनी देर तक का मुशारह अटेंड कर रहे हैं तो नीज ही आ रही थी थो कलीम कैसर साब को पुणाम करता हूं, सलावद्दीन साब हमारे अद्ध्यक्ष हैं उनको पुणाम करता हूं सारे लोग मुझसे बड़े हैं कुछ लोग उम्रू में छोटे होंगे लेकिन वो सलाहियत मुझसे बड़े हैं A.D.M. साहब यहां पर बैठे हैं मुस्कुरा रह मैं भी PCS बनना चाहता था, मैंने एक्जाम भी दिया, लेकिन उसमें मुझे नमबर ही नहीं मिले मार्चीट में, तो पिता जी बड़े नाराज हुए बोले कि इनको घर से निकालो, यह सब नाम रोशन करेंगे इसी तरह से, तो हमने पिता जी से कहा कि एक मौका दीजिए, मै मैं इनके बराबर पहुँचके दिखाऊंगा, आज मैं उनके बराबर बैठा हुआ हूँ, और पिता जी की खाहिश पूरी कर दी है, मैंने, आज आप नमबर ही हो गए हैं, जी, आप ही की तरह, जी, तो आईए मैं, जी, एडियम साब बहुत खुश्मिजाज हैं, मुझे, क्योंकि मैं पत्रकारिता से भी जुड़ा हूँ, तो मैं इनको बहुत अच्ची तरह से जानता हूँ, अचलिये मैं कविता सुनाता हूँ, सबसे पहले मैं प्रणाम करता हूँ, अनुवर जलालपूरी साब को, और उनका एक शेर जो मैंने जिन्दगी में पहली बार दूर देखा था, तो इन्होंने पढ़ा था, निजामत नहीं कर रहे थे, निजामत कर रहे थे हमारे मलिक जादा साब, लेकिन पढ़ा था शेर, इन्होंने बस एक शेर उनका पढ़ूँगा, फिर अपनी वेंगी की एक कविता सुनाओंगा, उनका शेर यू था कि मैंने सोचा घर आंगन में एक लगाऊं, आम का पेड़, ये उन्नी सो इक्यासी में मैंने सुना था, तब से रट गया है, मैंने सोचा घर आंगन में एक लगाऊं, आम का पेड़, खटा, खटा, मीठा, मीठा, यानि तेरे नाम का पेड़, तो आज अन्वर साब नहीं है, लेकिन उनक आपने बैठे हो तो मुझे जूद बोलने की क्या जरूरत है तो मैं एक वेंग की कविता सुनाता हूं हलांकि आप लोगों की आवाजे नहीं सुनाई पड़ रही लेकिन मुस्कराटे दिखाई पड़ रही है तो मुझे अच्छा लग रहा है जो वरतमान हालत है उन पर मैं रिष्टों में तकरार बहुत है लेकिन इनमें प्यार बहुत है अपनी तेग संभल कर पकड़ो बतावधास रिष्टो में तक्रार बहुत है लेकिन इन में प्यार बहुत है अपनी तेग संभल कर पकड़ो इस गर्दन में धार बहुत है और जीते वही छोड़ जो जाते मरने को संसार बहुत है और सलावदीन साथ आपकी नजर करता हूँ आखरी शेर ये कि रिष्टो में तक्रार बहुत है लेकिन इन में प्यार बहुत है और सारी दुनिया खुश रखने को ये सब के लिए मैं कह रहा हूँ सब के लिए कह रहा हूँ रिष्टो में तक्रार बहुत है लेकिन इन में प् कि चोटी सी कविताब को सुनाता हूं और आप से इजाज़त लूँगा इसलिए क्योंकि बहुत बड़े-बड़े लोग जिनको मैं सुनना चाहता हूं माना यह फैमिली व्लांइंं का जमाना है अपना इससे विरोध बहुत पुराना है अपने ओपर तो ओउपर वाले की दुआ है ज्यान दीजेगा अपने ऊपर तो ऊपर वाले की दुआ है अभी हाल ही में घर में एक और बेटा हुआ है अभी हाल ही में घर में एक और बेटा हुआ है अब कुल मिलाकर हमारे बेटे हैं चार शबीना जी सुनिएगा मैं भी चाह पी रहा हूं अब कुल मिलाकर हमारे बेटे हैं चार, सदाचार, शिष्टाचार, अत्याचार और भृष्टाचार, आप सब की तबज्जों चाहता हूं, अब कुल मिलाकर हमारे बेटे हैं चार, सदाचार, शिष्टाचार, अत्याचार और भृष्टाचार, सदाचार रो रहा है, बच्चे क्या कर रहा है, ध्यान दीजे, सदाचार रो रहा है, शिष्टाचार सो रहा है, अत्याचार बल्वान है, अत्याचार और अगली पंक्ति बहुत अब बवत आपको एक बराड है हमने आपको एक बेटियां है बैटियां जग हसाइब देखे बेटियों को भी ध्यान से देखेगा बेटियां है सच्चाई लड़ाई महंगाई और जग हसाई सच्चाई जड़ है सच्चाई जड़ है लड़ाई गड़बड है बेटिया कैसे निकल गई सच्चाई जड़ है लड़ाई गड़बड है महंगाई मुह लगी है चड़ेगी और जग हसाई अमा दिल लगी है बढ़ेगी और जग हसाई दिल लगी है बढ़ेगी अब कविता खत्म पर है और आप बहुत आशिरवाद दीजेगा और दिल लगी है बढ़ेगी इमान शराफत प्रेम और करतव हमारे इन बच्चों के मामा है इमान एक एक सब्द लिया है मैंने आप समझ जाएंगे महाभारत से इमा इमान शराफत प्रेम और करतव हमारे इन बच्चों के मामा हैं लेकिन आज कल सबके सब सुदामा है इमान शराफत प्रेम और एडियम साब बहुत अच्छा आप सुन रहें इमान शराफत प्रेम और करतव हमारे इन बच्चों के मामा हैं लेकिन आज कल सबके सब सुदामा हां हासन भाई सुनिएगा आंतिमं pirate नोटना भी छोटा सा परिचेफ से अशाज़ेश भंधे का नाम भारत देश लटने सब्सक्राइब किल देशा कि भाई सरवेश अस्थाना ने जो कलाम पेश किया है वो आज के समाज और परिवेश पर एक बहुत बड़ा तमाचा है और यह विंकार ही कर सकता है दूसरा कोई नहीं कर सकता विंकार के अंदर एक ऐसी आख होती है जिससे वो उन कमियों को देख लेता है जिससे समाज पीड आमद इस अदब शाला आलमी मुशारा और वेबनार में हमारे लिए बहुत ही बेतर साबित हुई है मैं रिवेश को बहुत मुआरक बात पेश करता हूं हमारी फेरिस में ADM साहब गालेबन शेर नहीं पढ़ते हैं लेकिन वो गुर्दू हिंदी दोनों से बहुत महबत करत हुँ अगर वो शेर पेशक पढ़ते हों तो मुझे अधिन साहीद बताएं तक कि मैं उन्हें भी बुला सकूं ADM साहब जी जी एकबार को दोबारा बुला दीजे वो जो भी पढ़ दें एकबार वो फिर आवास दे दिया ADM साहब को संतोष सिंग साहब से मैं पहली बार पिछली साल गलब निनी दिनों में जलालपूर में मिला था इतना सिकी था इतना सरल वेकित तू और इतना बड़ा अधिकारी मैं तो यह कहता हूं कि अगर इस तरह के दस बीस पचास PCS हमरे देश में हो जाएं तो यह जो बहुत सी चीजें हमारी खराबी के तरफ बढ़ रही हैं वो भलाई के तरफ बढ़ने हैं लेकिए जो साहित की से प्रेम करता है वो समाज से प्रेम करता है और जो समाज से प्रेम करता है वो देश प्रेम करता है तो इस मौमले में भारी संतोष कमार जी एडियम जिया बहुत खुशक्शीब हैं हम लोग भी उनका सानित ही मिलता रहा है और वो शेर बले पढ़ें ना पढ़ें कविता सुनाएं ना सुनाएं लेकिन अपने सानित हैं और अपने मौजूद होने का हमें अमसकं यह एसास दि करता हूं और अनलाइन मंच पर सबका अपने हिर्देंशे स्वागत करता हूं इस अफ्तक्बाल करता हूं मुझे अफ्तक्ताना जी को सुना वाकि शायरों को सुन रहा हूं शायरा को सुन रहा हूं मुझे बहुत आनंद आ रहा है मैं चाहता हूं क्योंकि मैं कोई सेरोड परता नहीं मैं शायर नहीं शायरों का कदिर्दान हूं इसलिए आज की तारीख में इंसान हूं मैं चाहता हूँ ये प्रोग्राम आगे बढ़े और हम इसका श्वादन आनंद लेते रहें बाकी में बीज बीज में जब भी आपके इजाज़त होगी में बोलता रहूंगा और बाकी बहुत से शायर हैं उनके सुनने का में बहुत इच्छुक हूँ और सभी लोग जो सामयिन सुन रहे होंगे जो आनलाइन जुड़े हुए हैं सुन रहे होंगे मैं चाहता हूँ यह प्रोग्राम आगे बढ़े जब जाज़त होगी मैं हाजर होंगा मैं साथ में शुक्रिया बहुत धन्यवाद संतोष जी आप इसी तरह हम साथ कारों की सर परस्ती करते रहें आपका सानी दिमिलता रहे तो अच्छा लगेगा सदारत फर्मा रहे हैं आलिमी शुरत रखने वाली शख्सियत अर्दु हिंदी दोनों जबानों के लिए इंदु स्थानी कल्चर के लिए बहुत सही सलावग्दीन साथ अभी हमारे बीच गालबन दो तीन शौरा जो जिन से मुझारे का विकार काइम रहता है उनमें भाई हसन काजमी और मुथरमा शवीना साहिवा हैं इससे पहले अगर कुछ नाम रह गए हो तो मैं हसन सईद साथ के बता दूँ कि वो मुझे बता दे कौन कौन लोग रहे अफजल खान ने गजिए घजल के जिसके दो शेर मुझे इस वक जादा रहे हैं कि मुझे रूना नहीं सब्सक्राइब बता दीजिए गा कुछ तो बारे में लोगों को इंतिजा मुनुबर साथ का है हाँ मुनुबर साथ की तबीयता चानक कुछ खराब की हो गई है तो हम उनके लिए दूआ करें अगर उनों ने कहा है कि अगर हमारी सह ठीक रही तो मैं आनलाइन हो जाओंगा वेरहल फिलहाल वो हमारे बीच नहीं है भी तो जब आएंगी तो मैं इंशाल्ला बता हूँग हुमे शज़रतारी नहीं करना है अगर हसन काजमी के लिए यह जिमले इस्तमाल करूं तो उस शख्स ने पिसने 40 सालों में घजल के लिए इतने महनत की है गजल को उसाद देने में इतने महनत की है मरे खेल में हम नौज़वानों में बहुत कम लोग शादिस चीज को जानते कि हैं हैं तो तुरिव काजमी ने खजल की आजमतों को एंडुस्तान दुरी दुनिया में जहां जहां मुशार होते हैं वहां पहुंचाया है इस वक्त हमारे ही पीजे में इन से दर्खास करना चाहता हूं कि उत्षीफ लाए जनावे हसन काजमी साथ और अपना कलाम पेश कर मुतरम भाई हसन साजमी माई बहुत बहुत शुक्रिया हुदाग साब आपके महभबतों को आपकी को स्काराम करता हूँ मैं सबसे पहले तो इस पुराशोब दौर में इतनी बड़ी टीव खटा करना यहां से लेकर दौबई तक हमारे सद्र मौतरम को शामिल करना यह सबसे वड़ी खूबी है और खुसूसियत है इस महभब की कि हसन साजी साब ने अपने खुलूस से अपनी महभबतों से यह कारनामा अंजाम दिया है कि अनवर साब से जो लोग महभबत करते हैं अनवर साब भी जिन लोगों को मैं समझता हूँ इस टीम में जितने लोग बैठे हैं अनवर साब बेपना उनको भी अपनी महभबतों से नवाज देदे चोटे भाई की हैसिस से अपने बेटों की तरह नवाज देदे कल एक सेविनार था अनवर साब के सेहरियार मौजूद थे उसमें हम लोगों ने यही सब उनकी शक्सियत के तमाम पहलूँ पर गुटगू की हाला कि मौजू दूसरा था कि नाजर में मुशारों मशारा की नजर में अनवर जलाग ने लेकिन उनकी शक्सियत के इतने हमजहत पहलू थे किसी एक पहलू पर हम बाती नहीं कर सकते ऐसी इनकी बिखरी हुई उसको समयटना में जगता है कि साल दो साल लग जाए तो अनवर साब पर गुस्तगों खत्म नहीं होगी कई थीसिज लिए जाएं तो अनवर साब की इस शक्सियत को समोया नहीं जा सकता ऐसा मेरा हम लोग तक्रीबन चालीस पैंटालीस बरस उनके पास उनके साथ सफर किया पूरी दुनिया के पूरी दुनिया इसरी ह Oh तो जो पहलू उनके थे उनकी शख्सियत के उनके नजगियात के उसमें जितना पहला हो था मेरे ख्याल में किसी एक शफ के बारे में इतना मैं नहीं समझता कि वो इतना ज्यादा हमाजहत हो सकता है बेराल हम सब उनको ख्राज अकीदत पेश करने के लिए आज जमा हुए हैं अल्ला जहां भी वो हो अल्ला उनके दर्जात बलंड करे और उनके जवार रहमत में उनको जगा दे हम सब यहीं दौा कर सकते हैं और अमीन अमीन अज अकीदत के तोर पे मैं एक मतला दो तीन शेयर भाई यह महसूस होगा कि अनवर भाई हमारे बीच हैं आज की इस मैं फिल्म में हम सब को दौाओं से अपनी शफ़कतों से नावाद रहे हैं मेरे लिए इससे बड़ी जिए नहीं हो सकती हूं महसूस भी कर रहा हैं मतला आप सब की नस कर रहा हूं आप सब के हवाले से प् मैंनत की मुबारक बात दे रहा हूं आपको इसका। कोई नक्षबा नहीं मिलता वास पास है लेकिन पता नहीं मिलता वास पास है कोई निशान कोई नक्षबा नहीं मिलता वास पास है लेकिन पता नहीं मिलता कोई निशान कोई निशान पास हिए नहीं मिलता वास पास पास हैं तो शहर्यार वैठें मेरे घर में करानक थी चेहक पुरे एहले जलालपूर की नजर ये शेर चेहक सजस के मेरे घर में करानक थी कहां गया है वो पंची पता नहीं मिलता वाज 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 पास है लेकिन पता नहीं मिलता कोई निशान कि वो दर में आने सफर मुझे से यूग हुआ है जुदा कि वापसी का मुझे रास्ता नहीं मिलता कि वापसी का मुझे रास्ता नहीं मिलता कोई निशान कोई नक्षपा नहीं मिलता कोई निशान भरी बहार में कैसी खवा चली है हसन किसी बेशाख का पत्ता नहीं मिलता किसी बेशाख का पत्ता हरा नहीं मिलता कोई निशान कोई नस्पा नहीं मिलता किसी बेशान कोई निशान कोई निशान कोई निशान कोई निशान कोई नहीं मिलता कि आप टिशनगी भी बरकरार है कि टिशनगी कि क्या कहें कि जिसके साथ 40 45 वरस मुशारे पड़े आज उसके लिए मुशारा पर ना प्लीज लग साब आपकुछ सुनाईए कि कलिम कैसा सब सब्सक्राइब करें सुबान ला भाई असन साफ अपने तुरन्जीदा कर दिया और वाकई जो कुरुपते नहीं हैं सब दी आन्वर साफ यह वो अपने आप में बेमिशाल नहीं है और आपने तब अजी तबियत हो गई अपने आपके से लिए में जो कुछ भी आपने का अलो अलो तो चलिए इस पर अलो मेरी आवाज आ रही है सन साथ जी आप नाप्वाज आ लिए साथ अच्छा प्यावाज आ एक लिए आप जिन्दबाद जिन्दबाद ये इंबेड करने करकर जी आला शक्स है जो बुपाल में पूरी सिर्दी रिख की वह है अबित बहुत मुबार्ट रखे और में खास देम प्रापी मुहकरमा है जिन जिने हम लोग है आनवर्ऑ साथ साथी अनका बड़ा किरदार रहा है और उनसे जो भी मिला है अब तक हासन भी जानते होंगे सलावदीन भाई भी जानते होंगे और असन साइद उन सभी घर बैटे कि तरह रही है थे तौन्हां की किरदार मौतरमा अलीमा खातून हज्जिन तक पहुचे और हम सबका उन तक सलाम पहुचे उनके होस्नों को सलाम पहुचे अन्वर साहब उने बड़ी मौपतों से याद करते थे बहराल एक तफ्सील है चालिस बैलिस साल की मारी जिद लगी उनके साथ बुज़री है वो इसी मौका प करेंगे सलावदीन भाई की मौजूद्गी और इस बात की दलील है कि अदब से जुड़े हुए लोग संतोशी हैं सलावदीन भाई हैं यह लोग अदब के लिए वक्फ है मैंने वो भी दिन देखे हैं कि जब लोगों ने इंकार कर दिया कि साथ जशन जमूरियत का मुशा करता हूं देखे हैं जब अधिन साइद काफी परेशान हुए मुशार को लेकर संतोश जी ने कहा कि मैं कर्मिनर हूँ मैं तुमारे साथ भी देख़ड़ा हूं मैं बहुत शुक्रियादा करता हूं और मुबारक बाद देता हूं और मैं कम बोलता हूं इसे मौकशे लेकिन मैं महसूस सब कर लेता हूं तो जंतोश भाई बहुत बहुत मुबारक बाद आपको क्या आप आशा के लिए तना कुछ कर रहे हैं मैं आपको सलाम पेश करता हूं और मेरे भी सिर्फ दुनिया की एक बहतरी इन शायरा इसके आवाज इसके कलाम ने अपनी शफियत और अप कराया है पुरी दुनिया को तो मुथरमा शबीना दीब हैं मैं उन से दर्खास कर रहा हूं कि वतशीफ लाइब और अपना कलाम पेश फर्माएं शबीना कहा जाना ही काम्याबी की जमानत होता है हम उनके बहुत ही मम्लूल मम्लूल मशकूर है मोबाइल आप थोड़ा साप ना रोटेट कर लीजिए आप मोबाइल स्टेट है बहुत फीगर साफ नहीं आ रही है इसको रोटेट कर दीजिए मुझसे कह रहे हैं नहीं मैं मुझसे आपसे नहीं असलाम लेकूं नमशकार एडियम सहाब मैरी आवाज आ रही है आप सबताइब आजी मुझसे कर देंगी मुझसे कर देंगी तो फीगर आप सेब फाइगी आप मोबाइल स्टेंड है स्टेंड मत यह रोटेट कर दीजिए उचीए रोटेट करना है न knife not कि जी जी हाँ जी ठीक है इस नहीं नहीं है और इस्टेंड की अपने को स्टेंड कीजिए मोबाल सी स्टेंड कीजिए पहले तो सही था पहले वाले कर लिजिए तो वह सही लगाई हुए थे हम पहले से जी जी बहुत बहुत शुक्रिया जाहमत के लिए अरे नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है को यहमत नहीं है मैं सबसे पहले आप सब को आवाज आ रही है मेरी आप सब को आवाज आ रही है किलियर जी जी सबसे पहले मैं अदब शाला वेलफेर फांडेशन अराकीन कि शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने एक अजीम शक्सियत मेरे करम फर्मा महतरम अन्वर जलाल पूरी सहब के नाम से आज का ये ऑनलाइन मशायरा इनकाद किया मनसूब किया यकीन जानिये आज का ये मशायरा ये खुबसूरत महफिल इस इतवार से बहुत अजीम है बहुत बड़ी है कि इसकी सदारत फर्मा रहे हैं हम सब के महतरम मेरे करम फर्मा हर्दिल अजीज शक्सियत सलाहुद्दीन सहब अभी तक हमने जितने भी हलाएं के हम बहुत कम ऑनलाइन मशायरे पढ़ते हैं लेकिन चुकिए ये मेरा फर्ज था इस महफिल में शरीक होना क्योंकि मेरे महतरम अनवर जलाल पूरी सहब की शक्सियत उनसे जो कुर्बत थी हम सब की जैसा कि आप सब ने अभी जिक्र किया यकीन जानिये उस कमी को शायदी कोई पूरा कर सके हम महसूस करते हैं हम रोज मशायरों में जाते हैं मुझे मालूम है कि मुशायरे में कैसे उठना है कैसे बैठना है क्या बोलना है मैंने तो यह सलीका भी यह शौर भी अनवर सहब से सीखा है और मेरे सरपरस्त थे वो आज उनकी कमी का इहसास मुझे होता है और होता रहेगा मैं इस मौके पर चाहती हूं कि खिराज अखीदत के तोर पर हसन साइश सहाब ने और आदर्णी संतोश कुमार जी जो इस महफिल की रौनक हैं इस वक्त उन्होंने इस उस्पसुरत महफिल का इनकाद तिया है मैं भी चाहती हूं कि खिराज अपीदत के तोर पर ये मिस्रे मैं पेश करूँ आप सब की भरपूर महब्बतें मुझे मिलें मैं अपने सदरे महतरम सलाउद्दीन साहब से इजाज़त चाहती हूं और मुझे वो इजाज़त दे दें अगर मेरी आवाज उन तक पहुँच रही है आप सब जो मेरे लिए महतरम है मैं एक खुबसूरत निजामत फर्मा रहे हैं मेरे महतरम करीम कैसर साहब महती खुबसूरत ये महिफल है इस वक्त तो मैं चाहती हूं कि मैं सबसे पहले ये पेश करूए खिराज यकीदत के तोर पर शुरत दांजली के तोर पर खुब मुर जाता है सुगंध नहीं पूल मुर जाता है सुगंध नहीं आप तो खुश्बू का दरिया है फूल मुर जाता है सुगंध नहीं आप तो खुश्बू का दरिया है मौत ने आपके बदम का छुआ मौत ने आपके बदम का छुआ आप लोगों के दिल में जिन्दा है आप लोगों के दिल में जिन्दा है बहुत नवादिश्बू ने आपके बदम का छुआ आप लोगों के दिल में जिन्दा है हम सब दूआ करें कि अल्ला ताला इस कुरोना जैसे खतरनाग वायरस से हम सब को जल्द जल्द निजात मिले हम सब महफूज रहें जहां भी रहें एक खजल इस मौके पर सुनाना चाहती हूं इस खबसुरत महफिल में आप सब मौजूद हैं तो आप सब की मौजूदगी को सलाम करते हुए एक खजल के शेयर पेश करते हूँ और पेश घजल का मतला भी मैं चाहती हूँ महतरम अनवर सहब के लिए ही पढ़ूँ मतलब अभी तक यकीन नहीं होता कि अनवर सहब इतनी जगी हमारे बेश से कैसे चले गए पेश करती हूँ अनवर गम तेरे बिछड़ने का हम दिल में समू लेंगे तू याद जबाएगा तनहाई में रो लेंगे तू याद जबाएगा तनहाई में रो लेंगे गम तेरे बिछड़ने का हम दिल में समू लेंगे शेयर मुलाइजा करें बरबाद किया किसने ये राज न खूलेंगे बरबाद किया किसने ये राज न खूलेंगे अब ते के तल्लुक पर हम दोनों है आमादा अब ते के तल्लुक पर हम दोनों है आमादा वो हम से न बोलेंगे हम उन से न बोलेंगे वो हम से न बोलेंगे हम उन से न बोलेंगे हम तेरे बिछडने का हम दिल में समोलेंगे हम कुछ भी नहीं उनके कहते हैं तो कहने दो हम कुछ भी नहीं उनके कहते हैं तो कहने दो पाएंगे हमी को वो दिल जब भी ते तोलेंगे पाएंगे हमी को वो दिल जब तोलेंगे हम तेरे बिछडने का हम दिल में समोलेंगे और ये भी शेर मुलाइज़ा करें गर आप के नीदों के सपने हमें मिल जाएं हम जागती आँखों से कुछ देर तो सो लेंगे हम जागती आँखों से कुछ देर तो सो लेंगे गम तेरे बिछडने का हम दिल में समोलेंगे बहुत बहुत शुक्रियां देखिए आवाज किसी की नहीं आरे है मैं बहुत शुक्र गुजार हूँ कि मेरे सदरे महतरम करमफर्मा दुबई में जिनों बहुत बड़े मुशारों का इनकात किया स्यास अलाउद्दी जिनों ने इतने बड़े बड़े जंस्चने जंभूरिया के मुशारे की और मैं भी मुशारे का हिस्ता बनी आज इस महफिल की सदारत पर्मा रहे हैं और मेरे बहुत ही आदर्ली तुम्तुष कुमार जी एडियम सहाब आप सब जमेरे लिए काबल एतराम एक बार फिर सबका बेहच शुक्रिया चुक्छे सारे लोगों की आवाज नहीं आ रही है लेकिन यह महसूस कर रही हूँ के जो आप लोग सदायं बलन कर रहे हैं दुआओं की और दाद तैस्तीन की वो महसूस कर रही हूँ के मुझे दुद रही हैं वो सदाय और वो दुआएं देहच शुक्र गुजार हूँ इस मशायरे में जितने दो तीन चेहर और सुना दो लौट कर नहीं आते हैं जो कहा है वो तो ठीक है मैं जी बताएं आपके अपनी गजल ये तरह हुआ था था आपके अपनी गजल जो अब ये सुनाएंगी शब्लाइ के दो शेर मेरे आपको तो सुनाएंगी गजल के साथ य देखे ये मेरे लिए खुशी की बात है हसन भाई और मेरे मौतरम भाई आप सब करीम कैसर सहाब जो निजामत परमा रहे हैं सद्र सहाब अगर किसी को हुप मुदें तो ये मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है मुझे खुशी हो रही है मैं हाजिर हूँ आप सब का हुकम सराखो पे पेश करती हूँ इस गजल के शेर और इस्वक्त वाक Christmas निजात मिली जल्दी से जल्दी और उखुए हमेशा एक दूसरे के हक्र में दूआ करेंगे यह पछे हुआ था हमेशा हमेशा एक दूसरे के हक में दुआ करेंगे ये तै हुआ था मिले के बिछड़े मगर तुम्ही से वफा करेंगे ये तै हुआ था मिले के बिछड़े मगर तुम्ही से वफा करेंगे ये तै हुआ था हमेशा एक दूसरे के हक में दुआ करेंगे ये तै हुआ था शेर आप सब को नस करती हुआ कहीं रहे हम गएर महबद रहेगे कायं कहीं रहे हम मगर महबद रहेगे कायं जो ये खता है तो उम्र भर ये खता करेंगे ये तै हुआ था हमेशा एक दोसरे के हकों में दुआ करेंगे ये तै हुआ था आज हम लोगडाउन में जरूर है बहुत नवाजश मेरे भाई सलाओ दिन भाई हम लोगडाउन में जरूर है लेकिन एक शेयर पढ़ना चाहते हैं मुलाज़ा कीजिएगा दिखिए चाहिए चाहिए मौह लाज़नेगा जहां मुकदर मिलाएगा अब वहां मिलेंगे ये शर्त कैसे जहां मुकदर मिलाएगा अब वहां मिलेंगे ये शर्त कैसे जहां मिले थे वही हमेशा मिलाग करेंगे ये वहा था जहां मिले थे बहुत बहुत शुक्रिया जहां मिले थे वहीं हमेशा मिला करेंगे ये ते हुआ था हमेशा एक दूसरे के हक में दूआ करेंगे ये ते हुआ था ये बिशेव दिर के अधासिया अधासिया हर घरी हो लेकिन हयात काटा भरी हो लेकिन हुदासिया हर घरी हो लेकिन हयात काटा भरी हो लेकिन हुदूत भूलों के पत्तियों पर लिखा करेंगे ये ते हुआ था हुदूत भूलों के पत्तियों पर लिखा करेंगे ये ते हुआ था हमेशा एक दूसरे के हक में दूआ करेंगे ये ते हुआ था आफनी श्यर मुलाज़ा करेंगे ये अपना अपना बयों करेंगे ये लिपट के रू लेंगे ये जब मिलेंगे अपना अपना बयों करेंगे कि अपräइँ भादा करेंगे迎ट मेखर जमाने से मुष्कुरा कर मिला करेंगे ये कि आप खादा हमेशा 1 वाय थो हग में दुआ करेंगे ये ते हुआ था अल्ला करे हम सब जहां रहें सुरक्षित रहें महफूज रहें और जल्दी से हमें आप सब एक दूसरे से मिलें ये मेरी दुआएं हैं बहुत-बहुत मुबारक बाद इसको फुब्सुरत महिफिल के लिए तर इसको फुब्सニदी मेरी और इसको फुब्सुरत मुझारी के लिए आप सब का बहराश शुक्रिया आप सब की महब्बतें और बहुत अच्छा आपने हुकम दिया है सिर्ट लाज अकीदत के तब्दे चलते चलते ये जो कर्भ है ये जो दर्द है ये जो पीड़ा है हमसे तब की तरफ से यकीन जानी है इस वक्त ऐसा महसूस हो रहा है कि अन्वर साब जहां भी है वो हमें सुन रहे हैं जहां रहे हैं जहां भी हैं महुत तोब मैं ये खिराज एक्विदत के तोर पर मैं पेश करना चाहती है चीर पढ़ती हूं मुलाजा करें सुनें पहले मतला पढ़ती हूं इनाएब रंजिशों में कब इंसां सोगवार रहता है आदरी एडियम सहाब आपको शरीक करती हूं आपसे हिम्मत चाहती हूं पढ़ने की शावाज शावाज जिन्दाबात रंजिशों में कब इंसां सोगवार रहता है दिल महाबतों में ही बेकरार रहता है आज भी यकीन करने कुछ दिल नहीं करता एक शेर पढ़ती हूं लाट कर नहीं आता खबर से कोई नहीं क्यार लाट कर नहीं आता खबर से कोई लेकिन प्यार करने वालों को प्यार करने वालों को इंसार रहता है प्यार करने वालों को इंसार रहता है वाट बहुत ज़िए भोपार्टी भी सुन रहे है यदि अरे आपिद्भा बजरेंगी भाईजान में मौझूद है आपको होना भी चाहिए कि आपकी अपनी मैफिल है तो इस वक्त अपने लोग नहीं नहीं हो जी जी बहुत करनागर कही है ना जी जी बहुत करनागर कही है ना वह वह पनी कहा पहुच जाते हैं, ये तो बजरमगी हो गए ना. शमीनी ने तो है आए हावास नहाए हब बंड होई। कली म कथासर साथ अजया लाग है है। ऐसी ओन्य खिया दो, कली म कथासर साथ पिज्ब ए Freund Yourец, Reach Yourself, दिल Sir थार ता मना हो गई। अब तो आजाओ के ख़र रही वाँ से मैं गुजारें गुजार हूँ डप्टर कलीम कैसर साथ से एक तरफी अर्से से अनवर साथ का तालुक था यहां से लेकर दुपई तक जिस तरह सलावद्दीन भाई का उनसे रहा है बलकुल हम प्याला हम वाला उसी तरह से तालुक उन हम लोग अगर नजर डालते हैं पूरे हंदुस्तान में चंद लोग ही नजर आते हैं चार-पांच लोग जो उस दौर के हम लोग रहे गए हैं अल्ला बता नहीं कब कब तक हम लोगों के जिंदीगी रखे तो यह जो वक्त मिले यह लम्हें मिले हम लोग इंज़ाय करें औ अपने कलाम से हम सब को मैजूद सुमाएं यह जी एनाग मैं एक माजरत चाहता हूँ संतोज भाई का मैं जिक्र नहीं कर पाया कि सारा सेरा जो है कि मुझे कुछ नजर ही नहीं आ रहा था इनकी तस्वीर सामने नजर आई तो मैंने असन सईसाब का नाम ले लिया लेकिन सारा सेरा जो है संतोज भाई के साथ रहें और इंशालला हमेशा जब तक कि मैं पर सजेगी अनुवर भाई के नाम से और अनुवर भाई के हवाले से हमेशा संतोज हाई हमारे की भीर वृ पीर बनाया हमने रॉस !!! कि अज़े काई मेंट होगा है जिडार साब कहां रहे है अलो आवाज आई जी जी आ रही है आवाज बहुत सरावे हैं बारिश की वज़े से बारिश को तो देर तक तो जोड़ी नहीं पाए बारिश हो रही है तो बहुत सब्सक्राइब सब्सक्राइब और इसलिए भी कि अनुद्र साफ से खास तालूफ का हम लोग का चाहे वो भी खास हो यह जितने भी लोग यहां है शरीक हैं या सलाओ दीन भाई सलाओ दीन भाई से बड़ी फुर्बत रही है तो बहुत जादा बश्री जमूरिये के मुशारे की बुनियाद में अनुद्र साफ में मश्वरे भी शामिश ए और वार शलसल सोहला साल तक उनोंने इस में अच्छा हमारे जहनों में रहेंगे दो लोनों वंगा है मौजूद इसमें फिल्म में भी है मेरे अजीज है पुराने गोस्तों में उनकी वज़ास मैं ताजा शेर कुछ नाया दे रहा हूं यह कहा है कि बिल्कुल ताजा शेर है जनाब संद्र साब की इजाज़त है मतला यह कहा है कि जिसका घर हो वो अपने घर जाए जिसका घर हो वो अपने घर जाए वो जो बेगर है वो किधर जाए तब यह कहना घर जाए वोगर है जयारा कि अगर जल्वे दखेरते रहिए नहीं दुद्स नाइए लुए जिन्दार रहे कि मर जाए यह वे अपना माइक आउन कर लीजे पूरी अविपशिट्य में कि तत्सक्रे में रहे सदा जिन्दा आदमी इतना काम कर जाए आप इस जिंदगी के बारे में इतना सोचें के आख भर जाए आप इस जिंदगी के बारे में इतना सोचें के आख भर जाए यू समझ ले के मर गया पैसर अपने हालात से दर जाए आपने हालात से जो ड़र जाए इधर लाटाउन में चब्विना कुछ वजलें बहुत हुई हैं तो उस और शेयर में सुना रहा हूँ कि ये हमार देखने वाले वक्त की मार देखने वाले वक्त की मार देखने वाले तेल की धार देखने वाले वक्त की मार देखने वाले तेल की धार देखने वाले अपनी पीमत लगा के हैं खामोश अपनी पीमत लगा के हैं खामोश अपनी कीमत लगा के भी खुश है उसने बाजार देखने वाले अपने पारे में भी खबर रखें अपने पारे में भी खबर रखें हमको बीमार देखने वाले हैं हमको बीमार देखने वाले हैं उस मायूस नहो जिन्दा है अप्री दो चार देखने वाले हैं अरे बाव नीचे की देखते हैं जमी को तुम मेनार देखने वाले अच्छा है वाव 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 अक्या शेर निकाले है रख साब वाव वाव अच्छान आप डंते वाले अच्छान अब पर देखने वाले हसने शेफ सनो आप पाइदल थे यह बताते हैं आप पाइदल थे यह बताते हैं और आपकी कार देखने वाव अरे वाँ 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 अमा किस रूखसा निकाला है वाँ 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 यह रहें कारीगरी कर दी गईुत अंताद आए है क्या बाद है यहां पंकारी दिखा दिखा दी वाई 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 देखना है जो देखते ही नहीं देखना है जो देखते ही नहीं देखना है जो देखते ही नहीं अब है सब है किर्दार भी कभी पढ़ ले मेरी तलवार देखने वाई अच्छार देखने वाले हर जगह पर दिखाई देते हैं यही तो चार देखने वाले है अच्छार देखने वाले अब तो सालों नदर नहीं आते इन में सो बार देखने वाले बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया अब तो रात अपनी है अरे रात अपनी है अब तो शुरू हुआ है प्रोगाम अनवर भाई के मैं फिल है भाई यह तो अब तो शुरू हुए अब तो शुक्रिया अब तो शुक्रिया अदा करेंगे अधार्य जरूरी बहुत अब इस मका में इक मकी था इश्क था इस मका में इक मकी था इश्क था इस मकां में एक मकी था एश्क था जब यहां कुछ भी नहीं था एश्क था किसमता में एक मकी था इश्ग था किसमता में एक मकी था इश्ग था कि तुझ पे मर जाने को दिल करने लगा तुझ पे मर जाने को दिल करने लगा तु मेरा कोई नहीं था इश्ग था क्या बात है बहुत है तु मेरा कोई नहीं था इश्ग था सब जवानों में जवान था हुसन और सब जवानों में जवान था हुसन और सब हसीनों में हसी था इश्ग था सब हसीनों में हसी था इश्ग था जब यहां कुछ भी नहीं था यहां कुछ भी नहीं था इश्क था और यह आखरी दो मिस्रे आर्ट अजब शाला के हवाले से यह दोनों मिस्रों के इश्क कर रहा हूं लिए लिए यह दो खुआ हुआ तॉसिए और भी दोनो एक थे तोसिरे होकर भी दोनो एक थे तू कहीं था, मैं कहीं था, इश्क था, तू कहीं था, मैं कहीं था, इश्क था, जब यहां कुछ भी नहीं, आ इश्क था, अब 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 अबड़ अपित हैं हमारे बीच में हैं इनका तालुक है लेकिन भोपाल में हैं मैं यह चाहूंगा कि वो शीफ लाएं और पुछ अपने कलमात से सबका शुकुरिया भी अदा कर दें और अपना इजार ख्याल भी फर्माएं कि आज की नश अज़रते सेजित सलाउद्दीन की सजारत में महफिल कैसी रही इसका विधारे ख्याल परमाएं जनाब आविद हुसाइन बोपाल से हाथ है यह नाविद हुसाइन है और मैं अम्बेटकन नगर से ही हूँ और मैं बोपाल में गैलीवन 15 साल से मुकीम हूँ और यह दुनिया से चुड़ा हुआ हूँ और हसन सही साब और हमारे बहुत अच्छे दोस्त है और पिछे साल प्रोगाम में मैं बुलाया भी था माशारला से बड़ी हिज़त अफ़ाई की और आज की मैफिल में जुड़ने का जो सरफ हासिल हुआ है इसके लिए मैं बहुत शुकुल गुदार हूँ डॉक्तर अचाहिए साथ का और कलीम साथ का शलाहुदीन साथ का और शबीना का तमाम हजरा जैनली शेहर आई वगरा वगरा तबका मैं बहुत शुकुल गुदार हूँ और जिए करता हूँ कि इन्शालला ओल्लाइन नहीं आफ लाइन होगा ऐसी जाए हूँ जाग रहे हूँ जाओं जाग रहे हूं जाओंगा जाग रहे हूँ डान शुक्रियादा करने ऐसे संद्रक्षक कॉंच मिलते हैं तो आज के सदर के हुआ खिदमत में उनका शुरिया अदा करता हूं कि सूरस कहूं कि चांद कहूं कह कशां कहूं तो आपकी नजर है उनके शुक्रिये के लिए उनके काफी मौका अपना जो कीमती वक्त अदब शाला को आज दिया कि सूरस कहूं कि चांद कहूं कह कशां कहूं दिल कह रहा है इनका तुझे पासबा कहूं और हमारे संतोसर स्क्रीन से कुछ अपनी वजुवात मैं कहे दूँ कि खुलूस और चाचा जान खुलूस और जो मुझे को मिला था नुमर से खुलूस और जो मुझे को मिला था नुमर से खुदा ने वैसा ही फिर मुझे को दे दिया संतोश हम सब की खुआश है कि आज के सदर मौतरम अपनी बातों से इस प्रोग्राम को इक्तिताम करें इन्शाला जिन्दगी रही तो फिर कभी प्रोग्राम होगा बहुत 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 शुक्रिया मैं तो कुछ आवास कम आ रही यह आपके अब सही हुई आवाज यह जी जी सर्व कुछ लम्हों के लिए तुम में ऐसा महसूस हुआ कि यह मुशहरा आउन-लाइन नहीं हो रहा है बलकि हम सब लोग कहीं बैठे अपनी तौर से जाती तोर पर मैं आप सब लोग का भी अपना मश्कूर और मम्लून हूं और यह समझे रहा हूं कि मैं खुद भी तंजीम का एक हुँ हुँ और इस तंजीम के सभी दों कर मैं बहुत ही शुक्त बढ़ार हूँ अप सरपरस्त हैं मुझे बहुत ही अच्छा लगा और इन्शाला ताला आइंदा बरस जब आप लोगे इन्यकाद करेंगे और मुझे अगर पहले से इसकी तरह मिली तो मैं यह वादा करता हूँ को मैं इन्शाला मैं खुद हाजिर होगा इन्शाला आपको सुनकर बहुत ही अच्छा लगा बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगे आपी रोगी मुखबत ऐसी अदब शाला को हमको मिल लेगे हमको बहुत ही हौसला होता है अब आप सब का साय हमारे उपर काइम और दायम रखे आमें पर इस अंदाज से कर सके अब बर्माटनेंट सदर हो गए हमारे अपके बगार मुवकिन नहीं है बेशाला आपकी कर्ण्विनर्शिप में आपकी सदारत में इन्चा अल्ला कि मेरी क्या मालूमात है क्या हकीकत है आप सब यहां के साथ बैट पर कुस्क्राइब आप बड़ी तारीख साथ शक्सियत है वाई आपने तारीख रखंगी है दुबई में सची बात को यहां पर एक अठा कर लिया है सलीम जाफरी के बाद वो मनखता हो गया ता सिन्सला मोग समझते हैं सची बात है विसे मनखता हो गया है पुर्य उसके बात लैड़ी है पूरी दुबई में फैला दिया, बो दिये शायरे में, अगर किसी एक शक्त का मुझे ये कहा जाए कि आप नाम लीजिए कि कौन इसका मोहरिक बना है तो वो अनवर ज़ालपूरी अरे बाद, अरे बाद, अनवर जशक्त के निजामत के लिए मैंने बुलाया था और उसी दिन से मतलब मेरे पीछे पड़ गए थी, लेकिन वहराल, तो वहराल मैं फिर महीं पर हाद आ रहा हूं कि मैं आप सब लोगों का बहुत ही मश्कूर और मम्नून हैं कि आपको प्रश् आप मेरे सरपरस्त है, यह आपकी दुआओं का सब्का है, अलावदीन भाई, यह जब गदल पड़ते हैं, मिस्रा यह पड़ते हैं, श्वेर लोग मुकमल करते हैं, यह अनवर भाई की दुआएं थी, मरहूम की यकीन जानिये, कौन-कौन लोग यहां बैठे हुए हैं, य दुआता हैं यह अनवर भाई के साथ और आप सबनों की मेलता हैं, बहुत-बहुत शुक्रिया भाई, बहुत-बहुत शुक्री अजा इक जुम्दा आमारे सन्तोषार भी करें हैं, लाशत नमे सबंकाइन वलोग इक फिर नेंग यहां इभील हैं, आपके बोलें, सृताम के बाद आडियो कोले हैं अब नहीं पड़ा हूं हाँ जी आवाज आई आरे आरे आपके आवाज आई बहुत बहुत शुक्रिया इतने लोगों ने हमारे फात्माफ में दिया और यह जो यह प्रोग्राम था बहुत अच्छा लगा जो चाहता हूं यह कारवाँ चलता ही रहे क्या बात अब यह रुपना नहीं चाहिए तकाज़ा है कि यह माहोल जूसरा है और बाकी चीजें हैं अब बाकी चीजें परेशान है मैं उपरवाले शेये दुआ करता हूं कि हम लोग जल्दी इससे लिजात प्राएं अनलाइन जो प्रोग्राम टुकड़ों टुकड़ों में सुनाई पड़ रहा है यह हम लोग सामने बैठें एक साथ बैठें क्या बात है वाओ आमने सामने सबके मुख्रों में फुनाई पड़े जी जा बात तो मेरी यही इलतिजा है यह बहुत अच्छा रहा आगे भी अच्छा होगा इंशालाओ इंशालाओ मैं अनुवर अनुवर अधा को पढ़ा जो भी हसन साइद साहा ने प्रवाइट कराया में शमझा वहां पर बहुत चंग दिनों में रहा मुश्किल से तीन सार महीने उसमें मैंने महफूज किया समझा शाइरी समझा और फाइरी से जादा शाइरों को समझा संतोज जलाल पूरी साब आफ हो गए हैं यहां से जी कि सर एंव आप यहां हैं और उसमें कोई बात हम और के वा इसे हैं मैं दिल से जुड़ा हूं और एक मिशें काकी लोग मुझे जान रहे हैं कि हमारे सर मायव के बहुत ही अच्छे स्टूडेंट हैं उनके मायव के तना इंट्रेस्ट है कि वो जहां भी रहते हैं अपनी सर्विस में वहां के कालेजिजों में जाकर चाय मिगालके बच्चों को मैज दरूर पहाते हैं जलादपुर में भी काई डिगरी कालेज में पढ़ाता था उसके लवां भी मैं कई कमडिशन एक्जाम में हंडेट परसेंट मलग पूरे पूरे नंबर मेट्स लिपाया जी जी बे मुवालक आपको सब लेकेन ठीक है गुफक टेक्णिक है जहां जाने की गलाफ़ते अलग अलग है कोई किसी राफ़ते पहुचता है अभी घंवे थी तो पॉल्य से गलिया तो भीक कर्क कर करके लोग पूंच जाते हैं हम बान में गूरते रहते हैं आप जल जल दे डियम बन जाए वहां से सजवाले हो जाएं जो हूँ अगर वो बना रहा हूँ यह मेरी सक्से बड़ी अरे बात बात बहुत बहुत ज़्यादा यकीन नहीं रखता जो हमको मिला जो हम कर रहे हैं और कभी कभी तो लगता है कि मैं यह नहीं होता अगर वो होता तो और ज़्यादा अच्छा करता जो दhouse हो रहा है इस सब चीजें जो देन हैं वो पर वाले की जी सर्बनिया अपना अपना रोल मिला है उस किरदार को हम कैसे निभाएं, ये ज़्यादा मात्रू है. मेरी यही जो दुवा रहती है, पाकि शब लोग एफे चुड़े रहें, सलामत रहें, उपरवाला करें, हम लोग इस मुशीवत से जल्दी निजात पाएं. और इसी प्रोग्राम को अगले साल बहुत बेहतरीन तरीके से होगा, ये मेरी दिल्पा है, जो फंजें वो है, ये बहुत अच्छे तराफे होगा, मैं इसी के साथ अपनी बारी को बियाम देता हूँ, और मैं चाहता हूँ कि कोई एक बढ़िहाफा कलाम पेश कर दे, चलते थे बहुत अच्छा लगए हूचा, चुदु हसन बढ़िए, पढ़ेंगे, बढ़िया तो आप ही पढ़ते हैं, जिल्हे मैंने पहले ही आपधा कर दो, चाहता हूँ को फ़बीना है, पढ़िना है, जाला है, चाह दो छावाँ, जीस साल की परमाईश पूरी की जाएए, गजल के दो तीन शेर में पढ़ना चाहते हैं तू किसी रास्ते का मुझार रहे तू किसी रास्ते का मुझार रहे तेरी एक ठोकल उठा लाओंगी तू किसी रास्ते का मुझार रहे तेरी एक ठोकल उठा लाओंगी अपनी बेचेन फलकों से चुन चुन के मैं तेरी रस्ते के पथर उठा लाओंगी अपनी बेचेन फलकों से चुन चुन के मैं तेरी रस्ते के पथर उठा लाओंगी मैं वरक प्यार का मौड सकती नहीं जिन्दगी में तुझे छोड सकती नहीं मैं वरक प्यार का मौड सकती नहीं जिन्दगी में तुझे छोड सकती नहीं तु अगर मेरे घर तक नहीं आएगा तु अगर मेरे घर तक नहीं आएगा मैं तेरे पास ही घर उठाना आएगा तु अगर मेरे घर तक नहीं आएगा मैं तेरे घर तक नहीं आएगा मैं तेरे घर उठान लाओंगे बताव पाश्यर आसों का ये मौसम चला जाएगा मेरे लब पर तक नहीं आएगा मुझे को दिल की जमी से तुम आवाज दो मुझे को दिल की जमी से तुम आवाज दो आसमा अपने सर पर उठा लाओंगे तुम आवाज दो आसमा अपने सर पर उठा लाओंगे बतरे खास आप सब की शिर्कत और ये जिर्शेल अताओ अताओ ये जमाना है सहरा सिपत हम नशी जंद को तरे भी इससे न मिल पाएंगे ये देख तो मुझे से कहकर किसी रोज तू देख तो मुझे से कहकर किसी रोज तू तेरी खाते समंदर उठानाओंगे तेरे माथे के एक शिकन के कसम मैं आयादत को रसमन नहीं रिखाय हूं तेरे माथे के एक शिकन के कसम मैं आयादत को रसमन नहीं आई हूं मेरे बीमार तेरी दवा के लिए मेरे बीमार तेरी दवा के लिए अपना एक एक जीवर मुझे मेरे बीमार तेरी दवा के लिए अपना एक एक जीवर मुझे अपना एक जीवर मुझे एक जीवर मुझे जीवर मुझे जीवर मुझे मेरे कि की जो है एलान कर दें शहर्यार भाई आऊ जीुझ मजे जब दाथ अबाज आरी है अब आजा популяр है जी शहर्यार में आरही है । कि एक फिर द लगाओ सिंडिक मजेट को अब जारी जी आ जारी जारी जयाबए फिर रावा जी ओर То तरम सद्भाख कर देटा अधिया नियुक्त लोगों ने रखशाला अनगर जलगुरी की शिरकत की लोगों की तब हो आएंदा भी आख लोगों की अफ़ा जरूरत रहेगी बहुत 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 थोफ बहुत माशाओ लॉल्ला जैल आंछाल बएस्ट साइब साइल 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 बहुत बहुत शुक्रिया आविज्या यशन काजमी सहाफ सार आप करभो हुदाम सलाव दीन साफ कलिम कैसर चचा जाजाए, मुथरमा शबीन अजीब आदीब साहिबा, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया अज्ट बाई टेक किया, खुछ रिए बिल्कुल शुक्त अजय अपने माशाओला आप साथ अपना खियाल रखे मैं आपस को नहपूज रखे और सब्की भाज़त करें आम झालक điều में इंशुरा शाना, इंशुरा शालकquezस्शा है